Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज के क्लास में आप सभी का स्वागत है और आज देखो हम क्लास इलेवेंथ इंग्लिश मीडियम में units and measurement स्टार्ट करेंगे। यूनिट एंड measurement वैसे तो बहुत से सिलेबस में फिजिकल वर्ड को हटा दिया है, लेकिन मैंने फिजिकल वर्ड भी आपको लेक्चर प्रोवाइड कराया है। जिस बोर्ड में हम पढ़ेंगे सीबीएसई बोर्ड में फिजिकल वर्ड अभी 23-24 सेशन के लिए नहीं है, तो उनके लिए चैप्टर फर्स्ट मान सकते हो आप। units and measurement हमारा पूरा कंटेंट वन शॉट होगा, जैसे यहाँ अपन देख रहे हैं वन शॉट अपन वीडियो आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। और वन शॉट मतलब वो शॉर्ट वीडियो नहीं है, पूरा हंड्रेड परसेंट डिटेल वीडियो है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, हम इस क्लास में आपको क्लास इलेवन के साथ साथ IIT-JEE और neet के लेवल पर भी कंटेंट्स प्रोवाइड कराएंगे। हमारी प्लानिंग है कि हम बेसिक, बेसिक कॉन्सेप्ट को भी आपको IIT-JEE/NEET के लेवल पर आपको कराएंगे और साथ ही नेक्स्ट लेक्चर में आपको इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और फिर नेक्स्ट आपको न्यूमेरिकल्स, न्यूमेरिकल्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के दो अलग सेपरेट सेपरेट क्लास आपको प्रोवाइड कराएंगे। फाइनली हमारा पर्पस यह है कि हमारे क्लास में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स का इलेवेंथ क्लास के बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्पिटिटिव का भी पैरेलल प्रिपरेशन होना चाहिए। तो जितने भी students in future IIT, JEE, NEET या फिर सीयूईटी के एग्जाम के लिए सिंसियर हैं, वो बहुत ध्यान से तीनों लेक्चर को कवर करेंगे। पहला lecture foundation, second numericals and third multiple choice question. तो आज हम फाउंडेशन क्लास स्टार्ट करें units and measurement का। देखिए unit and measurement physics का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो इलेवेंथ क्लास में स्टार्टिंग से पढ़ा जाता है। नेचुरली आप ये समझ सकते हैं कि अभी किसी भी Physical Quantities को जब तक हम measurement नहीं कर सकेंगे तब तक हम उसके बारे में कुछ भी स्टडी नहीं कर सकते। बेसिकली physics सब्जेक्ट का डेफिनेशन ही यही है कि physics सिर्फ उनका ही स्टडी करता है जिनका measurement पॉसिबल है। जिनका measurement पॉसिबल नहीं है उनका स्टडी ही नहीं करता physics. फॉर एग्जाम्पल, मुझे भूख लग रही है, मुझे नींद आ रही है, मैं बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, ये सब physics में स्टडी नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि इनके कोई measurement नहीं है, इनका कोई यूनिट नहीं है। तो सीधा सीधा आपको इस बात को समझना है कि physics के लिए measurement मस्ट कंपलसरी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको measurement को बहुत ध्यान से समझना है। देखिए सबसे पहले हम डिस्कस करें कि measurement में Physical Quantities का हम measurement करते हैं। तो सबसे पहले हम तो ये देखें कि Physical Quantities क्या होते हैं।
मैंने आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स वाले अपने लेक्चर में Physical Quantities उसके सब टाइप्स के बारे में आपको पढ़ाया है। हाँ, ये बात भी मैं आपको एक बार याद दिला दूँ कि हमने अपने बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का जो क्लास आपको प्रोवाइड कराया है उसको आप ज़रूर देखना, क्योंकि एक बार पुनः मैं आपको यहाँ पर याद दिला दूँ कि यदि आपको physics स्ट्रांग करना है तो पहला रिक्वायरमेंट है बेसिक mathematics फॉर physics, और उसका हमने आपको क्लास प्रोवाइड कराया है। और यदि वो क्लास आप नहीं देखे हैं, नहीं किए हैं, तो मेरा सजेशन है सबसे पहले आप उसको बहुत अच्छे से तैयार करो, तो physics का प्रिपरेशन आपका स्टार्ट हो पाएगा। ओके, तो आपको देखना है। तो वहाँ पर हमने वेक्टर क्वांटिटीज में पूरा बताया है Physical Quantities क्या है। यहाँ पर देखो Physical Quantities का मतलब the quantities which can be measured directly और indirectly are called physical quantities. ये बात मैंने अभी आपको बताया, which can be measured, which can be measured, ये वर्ड आप कभी नहीं भूलना। Physical quantities means which can be measured, जिनका measurement किया जा सके। इसलिए measurement का physics में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। ये चैप्टर पूरा इलेवन ट्वेल्थ क्लास के physics का बेस है, क्योंकि आप डायमेंशन फार्मूला देखो, neet के एग्जाम में तो हर साल दो चार डायमेंशन फार्मूला सीधे सीधे पूछे जाते हैं, वो सब मैं आपको बताऊंगा। मैं स्टार्टिंग में आपको बोला कि हमारा लेक्चर कॉम्पिटिटिव को ले को साथ में लेके चलेगा। मैं साथ में आपको भी बताऊंगा कि किस तरह के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव में पूछे जाते हैं और कैसे पैटर्न पर पूछे जाते हैं। ये पैरेलल डिस्कस करना बहुत जरूरी है। ओके, तो Physical Quantities हो गए। अब थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं नीड फॉर measurement. यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो हमको जानना चाहिए कि भाई measurement का नीड क्यों हुआ। ठीक है, यदि हमारे दिमाग में क्वेश्चन उठता है कि भाई measurement के बिना काम नहीं चल जाता क्या, measurement का नीड क्या है, ठीक है, नीड फॉर measurement. तो बहुत शॉर्ट में मैं आपको बता दूं, measurement का नीड इसलिए है क्योंकि स्टार्टिंग में जब हम डेवलप कर रहे थे तो डेवलपमेंट के टाइम में हमको उस तरह का measurement का जरूरत नहीं था, लेकिन जैसे जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने डेवलपमेंट किया तो हम मटेरियल एक्सचेंज करने लगे। ठीक है, रुपीज़ आए, इस तरह से सब अलग अलग measurement के सिस्टम आए कि मान लो एक मटेरियल दूसरे को एक्सचेंज करना है, इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है, तो हमको क्या है, हाउ मच, कितनी क्वांटिटी हमने दिया, कितना क्वांटिटी हमको रिटर्न में चाहिए। पहले तो मटेरियल टू मटेरियल एक्सचेंज होता था, हमने एक मटेरियल दिया, सपोज हमने किसी को शुगर दिया तो बदले में हमने उसे राइस ले लिया। ठीक है, सपोज हमने किसी को कॉटन दिया तो उसके बदले में हमने कुछ और मटेरियल ले लिया। तो पहले प्रोडक्शन के अकॉर्डिंग जिस एरिया में जिसका प्रोडक्शन होता था और दूसरे एरिया में दूसरे ऑब्जेक्ट का प्रोडक्शन होता था, तो मटेरियल टू मटेरियल एक्सचेंज कर लेते थे, तब क्वांटिटी का जरूरत पड़ता था कि हमने कितना दिया। इस तरह से फिर धीरे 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 उसके यूनिट डेवलप हुए। तो ये measurement का नीड यही है कि हमको ऑब्जेक्ट मटेरियल एक्सचेंज करने के लिए इसका जरूरत पड़ा। अब जैसे जैसे साइंस ने डेवलपमेंट किया तो उसके लिए यूनिट्स बने, तो Fundamental and derived units. देखो जब Physical Quantities के बारे में पता चला तो यहाँ पर दो तरह की यूनिट के बारे में हमको पता चला, Fundamental and derived units. सबसे पहले हम देखें कि Fundamental Physical Quantities क्या है और derived Physical Quantities क्या है। ये दो तरह के Physical Quantities क्या है। Fundamental Physical Quantities मतलब they are independent from other Physical Quantities, they are independent from other Physical Quantities, मतलब ये दूसरे Physical क्वांटिटी से इंडिपेंडेंट होते हैं, ये किसी पर डिपेंड नहीं करते, ये Fundamental कहलाते हैं। आगे हम आगे के लेक्चर में आपको बताएंगे कि कितने होते हैं, क्यों होते हैं, कैसे होते हैं। तो Fundamental Physical Quantities अपने पास सेवन हैं, सेवन Physical Quantities हैं Fundamental, जो हम आगे के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और ये सेवन को छोड़ के, ये सेवन को छोड़ के जो और Physical Quantities हैं वो derived हैं, they are depend upon Fundamental Physical Quantities, they are completely depend upon Physical Quantities. Those Physical Quantities who are depend upon Fundamental Physical Quantities are called derived Fundamental Quantities. मतलब जो Physical क्वांटिटी किसी दूसरे Physical क्वांटिटी पर, दूसरे नहीं मतलब Fundamental Physical Quantities पर डिपेंड होते हैं, वो क्या कहलाते हैं, derived कहलाते हैं। एक एक टर्मिनोलॉजी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, टू द पॉइंट, आप समझ जाएंगे। अच्छा, आपको मैं याद दिला दूं कि हमारे पूरे लेक्चर का नोट्स, हमारे पूरे लेक्चर के नोट्स का पीडीएफ आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगा। Application Origin the Learners Hub आप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, और वहां पर आपको फ्री स्टडी मटेरियल मिलेगा। उस स्टडी मटेरियल का आपको कोई सिंगल रुपीस पेड नहीं करना है। तो जो कुछ भी मैं पढ़ाऊंगा सिस्टमेटिक मेरा हैंड रिटन नोट्स वहां पर आपको अवेलेबल है, जो आपके लिए बहुत फायदे का है। आप लेक्चर यहाँ से सुनो, प्रिपेयर करो, रफ में लिखो और वहाँ से आप फेयर नोट्स कर सकते हो। इस तरह से मैं आपको हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर कराने की कोशिश करूंगा। थोड़ा आपका एफर्ट, फिर रिजल्ट का तो सोचना ही नहीं है। ओके, चलिए इसके बाद हम देखें कि System of Units, जब यूनिट्स डेवलप हुए, जब यूनिट डेवलप हुए दैट मीन्स measurement करने का हमको जरूरत पड़ा, तो उसके लिए क्या हुआ, अलग-अलग यूनिट का डेवलपमेंट हुआ, जिसमें सबसे पहले जो डेवलप हुआ वो सीजीएस। सीजीएस का फुल फॉर्म है सेंटीमीटर ग्राम सेकंड। देखो हुआ क्या, मैं थोड़ा सा आपको इसके हिस्ट्री स्टोरी पर थोड़ा सा डिस्कस करूं। CGS centimetre gram second, FPS foot pound second, MKS metre kilogram second and SI unit मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड यूनिट। एक्चुअल में देखो सी सेंटीमीटर, सी फॉर यहाँ पर सेंटीमीटर है जो कि लेंथ को measurement करता है, क्लियर। जी फॉर ग्राम जो कि मास को measurement करता है, एस फॉर सेकंड जो कोई टाइम को measurement करता है। तो हमारे दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि सर सिर्फ लेंथ, मास और टाइम को measurement करने का क्यों जरूरत पड़ा स्टार्टिंग में? तो इसका रीजन यह है कि हमारे लाइफ के जो बेसिक नीड्स हैं, बेसिक नीड्स मीन्स रोटी कपड़ा और मकान, तो हमारे लाइफ के जो बेसिक नीड्स हैं, ठीक है, वो क्या है, इससे फुलफिल होते हैं।
क्योंकि लेंथ हमारे लाइफ के बेसिक नीड में कपड़े चाहिए, लेंथ measurement करना पड़ेगा, मास फूड चाहिए, मास में measurement करना पड़ेगा। टाइम के अकॉर्डिंग हमारा पूरा रूटीन होता है, डे नाइट और हमारे सारे वर्क टाइम के। तो ये थ्री Physical Quantities का सबसे जो पहले जरूरत पड़ा। देखो जैसे जैसे साइंस ने डेवलपमेंट किया तो जैसे जैसे हमारा रिक्वायरमेंट बढ़ते गए, जैसे जैसे हमने लोग चीज़ों को जाना तो उसको measurement करने के लिए हमने यूनिट बनाया। तो बिगनिंग में तो हमको इससे हमारा काम चल जाता, अब हमको इलेक्ट्रिसिटी का जरूरत नहीं था, या हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी था नहीं, हमारे पास सेमीकंडक्टर्स थे नहीं, हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स थे नहीं, तो उनको measurement करने का जरूरत था नहीं। तो धीरे धीरे उनके बारे में पता चला। तो बेसिक ये हमारे System of Units डेवलप किए गए। इसके बारे में भी थोड़ा सा स्टोरी आपको बता दूं कि सबसे पहले सेंटीमीटर ग्राम सेकंड जब सिस्टम बना तो बहुत दिनों तक ये चला, लेकिन एफपीएस कैसे आया, ये ब्रिटिश सिस्टम भी कहलाता है कि ब्रिटिश लोगों का, आपको मालूम है कि ब्रिटिश लोगों का पूरी दुनिया में बहुत से कंट्री पर उनका शासन था। तो वो जहां जहां रहे वहां पर उन्होंने इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के टाइम में जब साइंस का डेवलपमेंट हुआ तो उन्होंने अपने measurement के लिए एक सेपरेट यूनिट बनाया। उन्होंने सीजीएस को नहीं माना और बोला कि भाई हमारा एक अलग यूनिट होगा, हम लेंथ को फुट से, मास को पाउंड से और टाइम को सेकंड से measurement करेंगे। इंडिया में आज भी, हालांकि यह यूनिट अब प्रैक्टिकली एप्लीकेबल नहीं होता, फिर भी इंडिया में हम आज भी बहुत से चीज़ों को इससे measurement करते हैं, क्योंकि इंडिया में भी अंग्रेज रहे तो वो जो सिस्टम हमको सिखा के गए, आज तक हम बहुत से सिस्टम में उसी को फॉलो कर रहे हैं। लाइक फुट, कभी भी अपन लैंड वगैरह को measurement करते हैं तो देखा होगा कि हर कोई फुट में बताता है, इतने बाई इतने फुट का लैंड है मेरा, तो फुट आज भी चल रहा है, ठीक है। तो लेंथ को हम कई जगह, कोई आदमी हाइट बताता है तो बोलता है इतना फुट इतना inch, five foot ten inch, that means वो फुट अभी भी चल रहा है, तो अभी भी चल रहा है, हमारे कंट्री में चल रहा है। बाकी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे क्या हुआ। और पाउंड, पाउंड भी फुट और पाउंड, पाउंड भी, ठीक है। केक अपन खरीदते हैं पाउंड पर खरीदते हैं, ठीक है। और कई हम ऑब्जेक्ट को पाउंड पर ही measurement का यूनिट आज भी बताते हैं, हालांकि यह चलता नहीं है। और टाइम के लिए तो कोई चेंज नहीं हुआ। फिर M K S metre kilogram second, इसमें क्या हुआ, जो सीजीएस सिस्टम है वही चल के आगे एम के सिस्टम बना। क्यों? क्योंकि सेंटीमीटर छोटा यूनिट था, मीटर बड़ा हुआ। हंड्रेड सेंटीमीटर को हमने वन मीटर कहा, हंड्रेड सेंटीमीटर को हमने बाद में वन मीटर नाम दिया। उसके बाद ग्राम में थाउजेंड ग्राम को हमने वन किलोग्राम का नाम दिया, सेकंड तो वही था। ये क्यों करना पड़ा? पहले हमको स्मॉल अमाउंट measurement करना पड़ता था, पहले हमको स्मॉल अमाउंट measurement करना पड़ता था, लेकिन जैसे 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 साइंस ने डेवलपमेंट किया तो अब हमको बड़ी क्वांटिटी पर measurement करने का जरूरत पड़ा। तो बड़ी क्वांटिटी पर measurement करने के लिए क्या करना पड़ा अपने को, बड़ा यूनिट बनाना पड़ा क्योंकि उससे वैल्यूज बहुत बड़े बड़े आते थे। इस तरह से क्या हुआ, ये सिस्टम डेवलप हुआ एम के एस का। और एस आई यूनिट, तो एस आई यूनिट क्या होता है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड यूनिट होता है। इसकी स्टोरी क्या है कि जब ये सभी सिस्टम चल रहे थे तो इसमें कुछ प्रॉब्लम आने लगा। क्या प्रॉब्लम आने लगा कि भाई ब्रिटिश लोग इससे मेजरमेंट कर रहे थे, कोई इससे कोई इससे, तो हमको एक दूसरे की स्टडी, एक दूसरे के बुक्स पढ़ने, एक्सपोर्ट इंपोर्ट और इंटरनेशनल लेवल पर प्रॉब्लम आया। तो पूरी दुनिया के सभी साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, मीटिंग किया और मीटिंग करके उन्होंने बताया कि भाई चलो हम इसके लिए फ्रांस में पेरिस के पास एक जगह है सेवरस, फ्रांस में पेरिस के पास एक जगह सेवरस है, आज भी है, वहाँ पर इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ measurement का जो ऑफिस है आज भी, वहाँ पर दुनिया के पूरे साइंटिस्ट लोग मीटिंग किए और बोले भाई कि चलो एक ऐसा यूनिट हम कंसीडर करते हैं जिसको पूरी दुनिया को मानना पड़े, मानना मानेगा, ताकि उसके लिए हमको क्या है स्टडी में कोई प्रॉब्लम ना हो और हम प्रॉपर सबके सब एक जैसा पढ़ सकें। तो वहाँ पर एम के एस को हंड्रेड परसेंट अडाप्ट कर लिया गया, एम के एस को तो पूरा यहाँ पर ले लिया गया। और उसके बाद ये फोर यूनिट के, थ्री यूनिट के बाद फोर और Fundamental यूनिट के बारे में डिस्कस हुआ, पता चला। तो वो हम देखते हैं कि वो कौन कौन सा हुआ। देखो तो यहाँ पर देखो आज के डेट में हमारे पास ये जो यूनिट है ये Fundamental यूनिट से है, ठीक है। इस तरह का जो स्लाइड मैं आपको दूंगा, हो सके तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले लो या स्क्रीनशॉट लेके जैसा भी आप उसको मैनेज करो, तो उससे क्या होगा, आपको नोट्स बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। इस तरह से आप साथ साथ में वर्क कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो जो Fundamental यूनिट है, अब हमारे पास सेवन Fundamental यूनिट है। We have seven fundamental units, जो मैंने आपको थ्री को तो पहले बता दिया, लेंथ, मास और टाइम। फिर जैसा मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे साइंस का डेवलपमेंट हुआ वैसे वैसे हमको और भी Physical Quantities के बारे में पता चला, जिसमें फोर नंबर में टेम्परेचर, टेम्परेचर का पता चला, इसका यूनिट हमने केल्विन लिया और इसको हमने सिंबल रिप्रेजेंट किया किससे, के से किया। इसके बाद फोर नंबर का जो Fundamental यूनिट है, फाइव नंबर का वो इलेक्ट्रिक करंट है, इलेक्ट्रिक करंट को हमने एम्पियर से measurement किया और सिंबल लिया कैपिटल ए, एम्पियर साइंटिस्ट के नाम से, ठीक है। उसके बाद luminous intensity, six is luminous intensity, candela, हम इसको सी डी से रिप्रेजेंट करते हैं। और इसके बाद quantity of matter, quantity of matter ये मोल इसका यूनिट है और एम ओ एल से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हमारे सेवन Fundamental यूनिट्स हैं और आज के डेट में ही हमारे पास सेवन। देखो ये कितना आश्चर्य का भी बात कह सकते हो को इतने मॉडर्न टाइम में इतने Physical Quantities हैं, बट सेवन Physical Quantities ही क्या हैं, Fundamental हैं। उसके बाद जितना भी Physical क्वांटिटी से आया, बहुत मैं खुद कभी सोचता हूँ तो मुझे बहुत अजीब लगता है कि कोई भी नया Physical क्वांटिटी आ रहा है, they are completely depend upon this.
सिर्फ इसी पर डिपेंड है वो। कोई भी नया आया तो इनसे बाहर नहीं जा सकता। ये सेवन ही पूरे physics को चला रहे हैं, दैट मीन्स ये सेवन Fundamental यूनिट ही पूरे physics को चला रहे हैं। कोई भी नया Physical Quantity आता है वो सेवन में से किसी न किसी से रिलेटेड होता है, उसी के थ्रू वो डेवलप होता है। इसलिए क्या कहलाते हैं, Fundamental यूनिट कहलाते हैं। तो ये सेवन Fundamental यूनिट आपको लर्न होना चाहिए, आपको याद रहना चाहिए और ध्यान रखना, इसके सबके सिंबल भी आपको पता होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट हम देखें सप्लीमेंट्री यूनिट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स सप्लीमेंट्री यूनिट के बारे में अच्छे से नहीं जानते, नाम सुने रहते हैं लेकिन प्रॉपर उनको इनका नेचर पता नहीं रहता कि भाई सप्लीमेंट्री यूनिट क्या होता है। तो सप्लीमेंट्री यूनिट का मतलब होता है ऐसे यूनिट जो ना तो Fundamental यूनिट है ना derived है। तो बहुत अजीब बात है भाई। एक काम करता हूं, मैं पहले आपको derived यूनिट समझा देता हूं। थोड़ा सा मैं अपने एक्सप्लेनेशन के सीक्वेंस को चेंज कर रहा हूं। पहले मैं आपको derived यूनिट, ठीक है, dimension analysis, dimension of physical quantity, एक मिनट मैं यहाँ आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ पहले derived यूनिट। देखो यहाँ पर मैं जो derived यूनिट के बारे में यहाँ पर स्लाइड आपको बताया, यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको और आगे एक्सप्लेन करता हूँ। Fundamental यूनिट्स मैंने आपको अभी लिस्ट बताया सेवन, ये सेवन Fundamental यूनिट थे, लेकिन जो derived यूनिट हुए वो कैसे बने, कुछ एग्जांपल देके यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूँ मैं आपको। जैसे सपोज मेरे को वेलोसिटी चाहिए, सपोज वेलोसिटी चाहिए तो मैं वेलोसिटी के फार्मूले पर जाऊंगा। Velocity equal to displacement upon time, velocity equal to displacement upon time. ये डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या हो जाएगा, वेलोसिटी होगा। अब हमको पता है कि डिस्प्लेसमेंट सेवन Fundamental यूनिट में लेंथ है, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, लेंथ से measurement होगा। तो दैट इक्वल इसको मैं लिख सकता हूं लेंथ को मीटर और टाइम तो सेकंड होगा, तो सेकंड इक्वल टू हम लिख सकते हैं मीटर सेकंड इनवर्स। तो देखो वेलोसिटी किस पर डिपेंड हुआ, वेलोसिटी डिपेंड हुआ ये टू Fundamental यूनिट्स पर, टू Fundamental यूनिट्स पर। एक एग्जांपल बताया मैं आपको। इसी तरह से जितने भी, जितने भी Physical Quantities को आप जो derived हैं, जो derived Quantities हैं, वो कहीं ना कहीं से कहां से डिपेंड होंगे, ये Fundamental यूनिट से डिपेंड होंगे, ये हमको पता है। और उसका कोई ना कोई यूनिट होगा, उसका कोई ना कोई यूनिट होगा। बाय द वे उसका यूनिट नहीं है तो उसको हम क्या कहेंगे, यूनिटलेस, यूनिटलेस क्वांटिटी कहेंगे। जैसे यहां पर मैं आपको बता रहा हूं स्ट्रेन, स्ट्रेन, स्ट्रेन का फार्मूला होता है, आगे आप पढ़ोगे, स्ट्रेन इक्वल टू होता है चेंज इन लेंथ, मतलब, अ, उसके लेंथ में जितना चेंज होगा वो अभी आगे पढ़ोगे इसको आप लोग। देखो यूनिट एंड measurement पढ़ाते समय हमको टीचर्स को थोड़ा सा एक प्रॉब्लम ये होता है कि हम बहुत से ऐसे Physical Quantities पर बात करेंगे जो अभी आपने सुना नहीं है, तो स्टूडेंट को अजीब लगता है कि सर ये आप जो पढ़ा रहे हैं तो हमने सुना भी नहीं है। तो स्वाभाविक रूप से उसको आप आगे पढ़ने वाले हो तो थोड़ा सा ऐसा आता है, लेकिन उसके लिए परेशान नहीं होना है। अभी आपको समझ में नहीं भी आता तो आप उसको थोड़ा ध्यान में रखो, आगे आपको समझ में आएगा। तो क्योंकि बहुत से Physical Quantities हमको क्या करना है, आगे चल के पढ़ना है, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है। तो चेंज इन लेंथ अपान होता है ओरिजिनल लेंथ, ओरिजिनल लेंथ। अब यहाँ पर देखो इस Physical Quantity को, यहाँ पर भी लेंथ है और यह भी लेंथ है, दोनों लेंथ है। और जब दोनों लेंथ हैं तो दोनों का यूनिट क्या होगा, मीटर होगा। तो दोनों का यूनिट मैं यहाँ पर यदि पुटअप करूं तो that equal to metre upon metre, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और ये हो जाएगा यूनिटलेस, ये यूनिटलेस क्वांटिटी हो जाएगा। इसका सीधा मतलब ये हुआ कि ऐसे Physical Quantities, ऐसे Physical Quantities जो सिमिलर टाइप के, जो सेम टाइम टाइप के Physical Quantities के रेशियो होते हैं वो यूनिटलेस होते हैं। ये हमारा derived यूनिट का कॉन्सेप्ट ये कहता है, जैसे स्ट्रेन। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम आया, ये बात बहुत ध्यान से समझना। प्रॉब्लम क्या आया, जैसे मैं आपको यहाँ पर सप्लीमेंट्री यूनिट के बारे में बता रहा था, प्रॉब्लम ये आया कि दो हमारे पास Physical Quantities plane angle and solid angle, plane angle and solid angle. Plane angle आपको पता है, Solid Angle मैं यहाँ पर थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा आपको। प्लेन एंगल मतलब टू लाइंस के बीच में होता है और उसका जो ये है यूनिट है रेडियन है, उसका यूनिट क्या है, रेडियन है, आर ए डी हम उसको लिखते हैं रेडियन। अब यदि हम एंगल के बारे में बात करें फार्मूला से, तो देखो आप सबको पता है कि plane angle, angle equal to होता है arc upon radius, arc upon radius होता है। अब आर्क अपान रेडियस को आप देखो तो आर्क क्या है, मीटर, आर्क मीटर होगा क्योंकि आर्क मतलब लेंथ होता है। और सपोज हम किसी सर्कल में आर्क को measurement करें तो मीटर या सेंटीमीटर से करेंगे, नेचुरली हम उसी से करेंगे, ठीक है। और रेडियस भी क्या होगा, मीटर होगा, रेडियस इज आल्सो मीटर। अब यहाँ पर इसके कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ये कहता है कि इसको क्या होना चाहिए, यूनिटलेस होना चाहिए, इसको यूनिटलेस होना चाहिए। बट यह यूनिटलेस नहीं है, इसका यूनिट है क्या, रेडियन। इसका यूनिट क्या है, रेडियन।
ये मामला है यहाँ पर देखो, बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि मैंने बहुत बार स्टूडेंट्स से जब डिस्कस किया या ऑफलाइन क्लास में जनरली मैं डिस्कस करता हूँ, ऑनलाइन तो थोड़ा सा अलग नेचर हो जाता है, तो स्टूडेंट्स इस बात को समझने में प्रॉब्लम फेस करते हैं कि सर एंगल और प्लेन Solid Angle को क्यों हमने सप्लीमेंट्री यूनिट के कैटेगरी में रखा। तो वो चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि एक्चुअली होता क्या है कि derived यूनिट का कॉन्सेप्ट कहता है कि same physical quantity, same unit वाले Physical Quantity का कोई यूनिट नहीं होना चाहिए, they are unitless. But in the case of angle the unit of angle is radian. मतलब कॉन्सेप्ट तो कहता है कि यूनिट नहीं होना चाहिए, लेकिन उसका यूनिट रखना पड़ा। क्यों? क्योंकि यदि उसका यूनिट नहीं होता तो हम एंगल को मेजर नहीं कर सकते थे, measurement नहीं, कितना radian, pi radian, pi by two radian नहीं बना सकते, इसलिए इसको अलग कैटेगरी बनाया गया। मेरे ख्याल से अब आप समझ गए होंगे। इसलिए इसको क्या किया गया, अलग कैटेगरी में रखा गया और उस कैटेगरी को हमने क्या कहा, सप्लीमेंट्री यूनिट कहा। तो सप्लीमेंट्री यूनिट का मतलब होता है ऐसा यूनिट जो रहने के लिए उसका जो फार्मूला है वह यूनिटलेस होगा बट हैविंग यूनिट, परंतु उसका यूनिट होगा। इसको हम क्या कहेंगे, सप्लीमेंट्री यूनिट कहेंगे। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा। मैं थोड़ा आपको Solid Angle को, ये स्पेलिंग थोड़ा सा चेक कर लेना, Solid Angle ऐसा होगा S O L I D. चलो आगे मैं इसको अलग से एक्सप्लेन कर देता हूँ। S O L I D solid angle. मैं Solid Angle आपको अलग से पढ़ा देता हूँ ताकि Solid Angle क्या होता है। जैसे एक एग्जांपल आपको दे रहा हूं, कोई आपके पास कोई सॉलिड स्फीयर है, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल आपको दे रहा हूं मैं कि सपोज हम क्या किए, बाजार में हम तरबूज खरीदने गए, वाटरमेलन। वाटरमेलन परचेस करने के लिए हम बाजार में जाते हैं, या आप खुद गए होंगे, पेरेंट्स के साथ गए होंगे, तो आपने देखा होगा कि हम तरबूज वाले से बोलते हैं भैया अच्छा वाला एक तरबूज दे दे, तो वो हमको निकाल के देता है, तो हम उसको खरीद के तुरंत नहीं ले आते घर, फिर हम बोलते हैं चेक करके बता, तो छोटा सा पीस वो वहाँ से टुकड़ा निकालता है। मैं इसको आपको फिगर में शो कर रहा हूँ, देखो ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ Solid Angle, ये ध्यान रखना आपको ट्वेल्थ क्लास में ये यूज़ होगा।
ट्वेल्थ क्लास में ये यूज होगा, ये गास थ्योरम में, मतलब इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में ये यूज होगा, अभी से ध्यान रखना। तो सपोज इस तरह से हम एक वाटरमेलन इमेजिन करते हैं, या ठीक है उसी के हेल्प से समझा रहा हूँ मैं। अब ऐसा मत आप किसी को पढ़ा देना कि Solid Angle ओनली वाटरमेलन में होता है। वाटरमेलन ये एग्जाम्पल, वो एक एग्जाम्पल एक्सप्लेन करने के लिए है ना। तो सपोज ये हमारे पास एक वाटरमेलन है और हमने क्या किया, इसमें एक इस तरह से टुकड़ा, सपोज कैसा टुकड़ा निकालते हैं इस तरह से, आपने देखा होगा थ्री डायमेंशन में मैं बता रहा हूँ, थोड़ा इमेजिन करना। इस तरह की चीज़ों को स्टूडेंट इमेजिन करते हैं तो ज़्यादा अच्छा समझ में आता है। वैसे physics तो 90% इमेजिनेशन का सब्जेक्ट है, जिसकी इमेजिनेशन कैपेसिटी जितनी स्ट्रांग होती है इतना समझता है। ऐसा इस तरह से एक टुकड़ा निकालता है और यहाँ पर, यहाँ पर इसके सेंटर में यहाँ पर जो एंगल बनता है वही Solid Angle बनता है, और इसको हम कह सकते हैं डी ओमेगा से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, डी ओमेगा से हम रिप्रेजेंट करते हैं। ये वाले पोर्शन को सपोज पूरा स्फीयर, पूरा स्फीयर का सॉलिड, ये पूरा स्फीयर एस है और ये छोटा पार्ट है। वैसे मैं इसका एक आपको अलग से फिगर बना के बताता हूँ, उसको मैग्नीफाइंग कर रहा हूँ। दैट मीन्स इस फिगर को मैं आपको मैग्नीफाइंग कर रहा हूँ, थोड़ा ध्यान देना। ये वाले फिगर को, ये वाले फिगर को मैं आपको मैग्नीफाइंग कर रहा हूँ। ये जो हम निकाले इसको मैग्नीफाइंग कंडीशन में आपको बता रहा हूँ मैं, क्योंकि Solid Angle हमको समझना बहुत ज़रूरी है। जब तक हम Solid Angle नहीं समझेंगे ट्वेल्थ में हमको प्रॉब्लम तो होगा। यहाँ पर हम एक परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं इस पॉइंट पर, ये, ये सपोज, और यहाँ ध्यान देना यहाँ पर कौन कौन सा वैल्यू क्या है। ये जो कॉर्नर है यहाँ पर बना हुआ है, ये, ये Solid Angle है जो कि डी ओमेगा है। ये जो आप सरफेस देख रहे हो, ये जो सरफेस देख रहे हो जो मैंने ग्रीन कलर से बनाया है पूरा छोटे पार्ट का, इसका सरफेस एरिया सपोज डी एस है। और सपोज यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रा किए हैं, उसके साथ में यहाँ पर बना हुआ एंगल क्या है, थीटा है। इस तरह से तो इसका एक मैथमेटिकल रिलेशन होता है और वो रिलेशन क्या है, डी ओमेगा फाइंड करने का। तो ध्यान रखना डी ओमेगा इक्वल टू होता है D S cos theta, D S cos theta upon R square. यहाँ पर आर क्या है, ये सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस है, ये आर। तो D omega equal to D S cos theta upon R square होता है। और यदि हम कंप्लीट ओमेगा निकालना चाहें तो इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा होता है। तो कंप्लीट ओमेगा किसका होगा, पूरे सर्कल के, पूरे स्फीयर के सेंटर पर जो होगा वो ओमेगा होगा। मतलब यहाँ ध्यान देना कि जो छोटा सा पार्ट है, जो छोटा पार्ट है उसके लिए जो एंगल बनेगा, छोटा पार्ट के लिए जो एंगल बनेगा वो डी ओमेगा है, और पूरे स्फीयर के सेंटर पर जो एंगल बनेगा वो क्या है, डी ओमेगा है कंप्लीट, तो वो क्या होता है, फोर पाई के इक्वल होता है, मतलब ओमेगा का जो वैल्यू है वह फोर पाई होता है। ये दोनों फार्मूला याद रखना, मैं अभी से आपको बता दिया कि कहाँ यूज़ होना है। आपको यदि ट्वेल्थ पढ़ते तक ये याद रहे तो बहुत अच्छी बात है। वैसे यूनिट एंड measurement का जो चैप्टर है दोनों क्लास वालों को पढ़ना चाहिए मेरे हिसाब से, खासकर जो कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इलेवंथ वालों को भी पढ़ना चाहिए, ट्वेल्थ वालों को भी पढ़ना चाहिए। दोनों को इसलिए पढ़ना चाहिए क्योंकि ये जो measurement है, measurement तो आपको सब जगह ज़रूरत पड़ेगा, और डायमेंशन फार्मूला भी आपको पढ़ाऊंगा तो ट्वेल्थ क्लास के Physical Quantities में भी डायमेंशन फार्मूला आपको ज़रूरत पड़ेगा। इस तरह से ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक पूरा पूरा क्या है, दोनों क्लास को मैच करता है, माने पूरा physics के लिए है। एक तरह से यह कह सकते हो कि यह मैथमेटिकल टूल्स की तरह है, ठीक है, क्लियर। तो ये हमारा Solid Angle है, इसको आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, ट्वेल्थ क्लास में आपको काम आएगा। और यूनिट तो मैं यहाँ पर बता ही दिया हूँ आपको, ये एस आर लिखते हैं या स्टेरेडियन, ठीक है, एस आर का मतलब स्टेरेडियन। तो ये दोनों होते हैं सप्लीमेंट यूनिट। तो सप्लीमेंट यूनिट का सेंस आपको समझ में आ गया। सप्लीमेंट यूनिट का मतलब होता है यूनिट लेस होने के बाद भी जिसका यूनिट हो वो सप्लीमेंट यूनिट है। चलिए अब आगे हम डिस्कस करें Dimensional Analysis. हम अब इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन पर एंटर कर रहे हैं, Dimensional Analysis. ये एक ऐसा टॉपिक है, इसके बिना आपका कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम का पेपर प्रिपेयर नहीं हो सकता। कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम यदि आप दे रहे हैं एनी वन, और उसमें Dimensional Analysis मतलब dimension of a physical quantity आपको क्वेश्चन ना पूछे तो फिर वो physics का पेपर नहीं है, वो इतना इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप ध्यान से समझना। इसके बाद मैं आपको इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट प्रोवाइड कराऊंगा जिसको यदि आप प्रिपेयर कर लिए तो कॉम्पिटिटिव के लिए आप अभी से तैयार हो जाओगे। तो पहले तो हम देखें कि Dimensional Analysis होता क्या है। तो जितने भी Fundamental यूनिट हैं, for example mass, dimensional dimension of physical quantities को रिप्रेजेंट करने के लिए एक प्रॉपर सिंबल बनाया गया और वो होता है M to the power A, L to the power B और T to the power C। वैसे और जो Physical Quantity है फोर, ये थ्री तो है ही है, और इसको छोड़ के फोर और जो Fundamental Physical Quantities हैं इनको भी क्या करते हैं हम लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर उसको शो नहीं कर रहे हैं, जरूरत के हिसाब से उनको भी लिख देते हैं। M for mass, L for length, T for time, तीनों रहता है, तीनों के पावर में कांस्टेंट ए बी सी होता है, और इसको इस तरह से एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं। स्क्वायर ब्रैकेट यहाँ लगाना कंपलसरी होता है, ठीक है।
तो इस फॉर्म में हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ये कहलाता है Physical Quantities का Dimensional Analysis. अब जैसे हमको मास का, मास का हमको यदि Dimensional Analysis या डायमेंशन फार्मूला हमको लिखना है मास का, तो हम क्या लिखेंगे, एम और एल तो इसमें होता नहीं, तो पावर नॉट और टी भी पावर नॉट, ये हो जाएगा किसका, मास का डायमेंशन। ऐसा लिखेंगे, मास के डायमेंशन फार्मूला को इस प्रकार से हम लिखेंगे, ऐसा। क्लियर। यदि हमको लेंथ का निकालना हो, लेंथ का लिखना हो, वैसे पावर में जब जीरो होता है तो उसको आप नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन तीनों लिखने से ज़्यादा बेहतर होता है। आप इनिशियली तो आप तीनों लिखो। यहाँ मास नहीं होता तो एम का पावर जीरो, फिर एल और टी का पावर जीरो, क्योंकि इसमें क्या होता है, लेंथ होता है, ये हो जाता है। तो ये हो गया लेंथ। इसके बाद यदि हम लिखें टाइम को, ठीक है, तो टाइम के लिए जो डायमेंशन हम लिखते हैं इस तरह से, वो कैसे लिखा जाता है, देखो यहाँ टाइम रहेगा तो एम का पावर नॉट, एल का पावर नॉट और क्या रहेगा टी, तो एम एल टी। ये है मास, लेंथ और टाइम, मास, लेंथ और टाइम। मास का ये होगा, लेंथ का ये होगा और टाइम का ये होगा। इस तरह से रिप्रेजेंट करना क्या होता है, Physical Quantity का डायमेंशनल फार्मूला होता है। इस तरह से हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। अभी हम Fundamental, ये Fundamental का बताए हैं, अभी हम आपको derived जो Physical Quantities हैं उसका हम निकालना सीखेंगे कि कैसे निकालते हैं, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर देखें seven dimension of fundamental physical quantities. अभी हमने जो सेवन Fundamental Quantities पढ़ा है, जो भी मैं पीछे लिखा वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो मैं बोला पूरा सेवन को अपन देखेंगे एक बार, तो हम डायमेंशन ऑफ लेंथ को ऐसा लिखेंगे, डायमेंशन ऑफ मास को ऐसा लिखेंगे, डायमेंशन ऑफ टाइम को ऐसा लिखेंगे। यदि हमको डायमेंशन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट लिखना है तो ओनली एल लिखेंगे, सिर्फ उसमें एम एल टी लिखने का जरूरत नहीं है, उसमें एम एल टी लिखने की जरूरत नहीं है, ओनली ए लिखेंगे उसको, ठीक है। डायमेंशन ऑफ टेम्परेचर अपने को शो करना है तो के लिखेंगे, डायमेंशन ऑफ ल्यूमिनस इंटेंसिटी तो सी डी लिखेंगे इस तरह से स्क्वायर ब्रैकेट में, और डायमेंशन ऑफ मैटर लिखेंगे तो ये हो जाएगा मोल, इस फॉर्म में लिखेंगे। तो सेवन जो अपने Fundamental Units हैं, अपने पास जो seven dimension of fundamental physical quantities, इसके डायमेंशन को इस तरह से लिखेंगे। ओके, अब हम देखते हैं कि dimension of derived physical quantities, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैं आपको अब निकालना सिखा रहा हूँ कि कैसे निकालेंगे और कैसे लर्न करेंगे, क्या है पूरा टेक्निकली बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। Dimension of derived physical quantities, तो derived physical quantities के डायमेंशन के लिए हम कुछ एग्जाम्पल से आपको यहाँ पर समझा रहे हैं, जिसमें सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, सपोज मेरे को वेलोसिटी का डायमेंशन फार्मूला चाहिए, ठीक है, डायमेंशन फार्मूला चाहिए। तो स्टेप्स ध्यान रखना, किसी भी Physical Quantity के डायमेंशन फाइंड करने के लिए आपको सबसे पहले उस Physical Quantity का फार्मूला पता होना चाहिए। जब तक आप उस Physical Quantity का फार्मूला नहीं जानेंगे तो उसके आप डायमेंशन फाइंड नहीं कर सकते। तो वेलोसिटी का फार्मूला अपने को पता होता है, वेलोसिटी इक्वल टू होता है क्या, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम वेलोसिटी का फार्मूला होता है। अब यहाँ पर हम लिखें इसका डायमेंशन को, तो डिस्प्लेसमेंट क्या है, लेंथ है, तो उसका डायमेंशन में क्या होगा, एल होगा, और टाइम का डायमेंशन क्या होगा, टी। तो इस तरह से इसका पावर वन है, ऊपर जाके हो जाएगा L T to the power minus one. अब डायमेंशन के फॉर्म में इसको लिखना है तो हम ऐसा लिख सकते हैं M naught L T to the power minus one, ऐसा लिख सकते हैं। ये इसका डायमेंशन हो जाएगा। तो वेलोसिटी का डायमेंशन इस तरह से निकाला जाएगा। तो बेसिकली यदि आपको किसी भी derived Fundamental यूनिट का, ए, सॉरी, derived यूनिट का आपको निकालना है डायमेंशन, तो सबसे पहले आपको उसका फार्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। कुछ एग्जांपल और देखते हैं, यहाँ पर देखो कुछ एग्जांपल यहाँ पर और देखते हैं। वन बाय वन मैं एक प्रॉपर ऑर्डर पर निकाल रहा हूँ ताकि आपको बहुत ईजी वे में समझा सकूँ। वेलोसिटी के बाद हम एक्सेलरेशन पढ़ते हैं। एक्सेलरेशन, तो अब एक्सेलरेशन का फार्मूला क्या होता है, acceleration means change in velocity upon time, that means velocity upon time. तो ये क्या हो जाएगा, वेलोसिटी अपॉन टाइम। तो वेलोसिटी में जब हम टाइम को डिवाइड करेंगे तो जो मिलेगा वो एक्सेलरेशन होगा। तो वेलोसिटी तो हमारे पास निकला हुआ है, तो जो वेलोसिटी का पहले से है उसको हम लिख देंगे। इस तरह से एक चीज़ आप ध्यान में रखना, यदि आपको कुछ बेसिक Physical Quantities के डायमेंशन फार्मूला लर्न है तो वो बेहतर है, वो ज़रूरी है। उसके लिए आपको कुछ नियर अबाउट स्टार्टिंग के फिफ्टीन ट्वेंटी के आसपास आपके बुक में जो कलेक्शन दिया रहता है उसके लिए यहाँ पर मैं आपको बेसिक का तो चार्ट नहीं दूँगा, लेकिन यहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट Physical Quantities के चार्ट आपको जरूर दूँगा, ठीक है। तो वो आपको लर्न होना चाहिए, धीरे-धीरे लर्न हो जाता है प्रैक्टिस करते करते, वो आपको करना है। तो L T to the power minus one upon T, आगे हम और सिंप्लीफाई करें तो L T to the power ये माइनस वन जाके इसके साथ माइनस के साथ एल हो जाएगा, L T to the power minus two होगा, दैट इक्वल इसको डायमेंशन के फॉर्म में लिखें तो M naught L T to the power minus two, ऐसा हम इसको लिख सकते हैं। तो एक्सेलरेशन का डायमेंशन फार्मूला ऐसा हो जाएगा। सपोज हमको चाहिए फोर्स का, सपोज हमको फोर्स का चाहिए तो फोर्स का आपको फार्मूला पता होना चाहिए। फोर्स का फार्मूला होता है मास इनटू एक्सेलरेशन। एक इंपॉर्टेंट बात आप यहाँ पर समझ रहे होंगे कि बिना फार्मूला के हम डायमेंशन फाइंड नहीं कर सकते, उस Physical Quantity का हमको फार्मूला होना चाहिए। तो फोर्स इक्वल टू होता है mass into acceleration. Mass into acceleration. अब देखो मास का डायमेंशन फार्मूला हमको मालूम है, ओनली एम होगा, और इनटू हम इसके साथ मल्टीप्लाई करें किसका, एक्सेलरेशन का, जो ये निकाला है L T to the power minus two. तो इस तरह से डायमेंशन फॉर्म में हम इसको क्या लिख सकते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में M L T to the power minus two. तो M L T to the power minus two is the dimension of acceleration. ये क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन का डायमेंशन हो जाएगा। क्लियर? तो एक्सेलरेशन का डायमेंशन हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सॉरी फोर्स का। और कुछ मैं निकाल के आपको बता देता हूं प्रैक्टिस के लिए। मैं देखो ऐसे ऑर्डर पर आपको बता रहा हूं कि एक दूसरे में पुट हो रहा है। कैसे? वेलोसिटी को मैंने इसमें पुट अप किया, एक्सेलरेशन निकला। एक्सेलरेशन को मैंने, मैं जानबूझ के ऐसे ऑर्डर पर बता रहा हूं ताकि आपको ये बता सकूं कि प्रीवियस जो आपने Physical Quantity का डायमेंशन प्रिपेयर किया है वो लर्न कर लो। कैसे? जैसे सपोज किसी स्टूडेंट का वेलोसिटी का ये होता है नहीं पता, तो एक्सेलरेशन कैसे निकालेगा? यदि वो एक्सेलरेशन का कितना होता है ना पता, तो फोर्स कैसे निकालेगा? और यदि आप हर जगह मान लो आपका फोर्स को निकालना है तो आप बोलोगे सर निकाल के देख लेंगे कहीं भी, ठीक है, तो फोर्स निकालना है तो एक्सेलरेशन निकालो, अब एक्सेलरेशन निकालना है तो वेलोसिटी निकालो, तो क्या हाल होगा? फिर आपको पीछे जाते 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 इतने सारे Physical Quantities का निकालना पड़ेगा कि उतना आपके पास टाइम नहीं रहेगा। तो मेरा आपको पर्सनल सजेशन है कि नियर अबाउट 15 टू 20 स्टार्टिंग में हर बुक में NCERT का बुक यदि आप कंसल्ट करते हैं तो आपके बुक के लास्ट में कवर पेज के एक दो पेज अंदर लास्ट पेज में आपको डायमेंशन फार्मूला का नियर अबाउट 40-45 के आसपास डायमेंशन फार्मूला का लिस्ट दिया हुआ है। वहां से आप धीरे धीरे उसको लर्न करिए क्योंकि ये जरूरी है और आपको खासकर जो neet का प्रिपरेशन कर रहे हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा, मैं एक कलेक्शन दूंगा आपको, उसी कलेक्शन से आपको neet में क्वेश्चन आएगा, 100% गारंटी है। सिर्फ मैं कुछ 20 आपको 20 डायमेंशन फार्मूला का कलेक्शन दूंगा और आप जाके सीधा क्वेश्चन पेपर में देखना, उसी 20 में से क्वेश्चन आया रहेगा। अभी मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा उसको, अभी तो मैं आपको बेसिक समझा रहा हूँ। तो ये हो गया, हम वेलोसिटी का कैसे निकालें, फिर एक्सेलरेशन का कैसे निकालें, फिर फोर्स का कैसे निकालें। चलो एक आध और निकाल लेता हूँ मैं, वर्क निकाल लेता हूँ, इसी के ऑर्डर में आता है। यह सब Physical Quantity एक दूसरे के ऑर्डर में आता है, ठीक है। तो चलिए अब इसके बाद हम निकाल लेते हैं वर्क। तो वर्क का हमको फार्मूला पता होना चाहिए। वर्क इक्वल टू होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट।
Force into displacement. Force into displacement इसका फार्मूला है। तो फोर्स का भी हमने निकाला है M L T to the power minus two, ये निकाला है। और इसके बाद डिस्टेंस का क्या होगा, डिस्टेंस का एल होगा, इस तरह से। तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ एल का पावर वन, वन के साथ में ऐड हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा ये M L square T to the power minus two ये होगा। इस तरह से किसका हो गया, ये वर्क का हो गया। और ध्यान रखना एनर्जी का भी यही होता है, क्योंकि वर्क इक्वल टू एनर्जी होता है। The efficiency of doing work is called energy. तो एनर्जी का भी डायमेंशन फार्मूला यही होगा, M L square T to the power minus two, इस तरह से। ठीक है, सपोज मेरे को निकालना है प्रेशर का, सपोज मुझे प्रेशर निकालना है तो प्रेशर इक्वल टू अपने को पता है कि फोर्स अपान क्या होता है, area. Pressure equal to force upon area होता है। अब फोर्स का हम जानते हैं, देखो हम सब लर्न करके रखे रहेंगे तो फोर्स का हमको मालूम रहेगा M L T to the power minus two, और एरिया का हो जाएगा लेंथ इंटू लेंथ या लेंथ इंटू विड्थ, तो एल का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको हम सॉल्व करें तो दैट इक्वल ये ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा एम एल का पावर माइनस टू होगा तो one minus two, one minus two equal to कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से माइनस वन और T to the power minus two ये हो जाएगा, और ये क्या कहलाएगा, प्रेशर का कहलाएगा। तो अब मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि किस तरह से हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Physical Quantities के डायमेंशन फाइंड कर सकते हैं। इतने एग्जाम्पल से आपको समझ में आ गया होगा कि डायमेंशन फार्मूला कैसे फाइंड करते हैं। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात जो आप ध्यान से सुनो वो ये है कि जब हम कॉम्पिटिटिव, अब थोड़ा हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम पर स्टार्टिंग में ही मैंने आपसे डिस्कस किया था कि हम आपके फाउंडेशन क्लास के साथ साथ थोड़ा कॉम्पिटिटिव को भी टच करते हुए चलेंगे। तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जब Physical Quantities के डायमेंशन पूछे जाते हैं, स्पेशली neet में या फिर सीयूईटी में, IIT-JEE में तो लेवल थोड़ा सा अलग हो जाता है, एकदम डायरेक्ट आपको क्वेश्चन उसमें बहुत कम मिलते हैं physics में, ऐसा आपको नहीं पूछेगा कि इसका डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, लेकिन neet में पूछा जाता है। तो दोनों स्टूडेंट्स, neet के प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट और IIT-JEE के प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट की जो स्ट्रेटेजी होती है physics के लिए वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की होती है। ठीक है, हम neet और IIT-JEE के क्लास में बात शेयर करते हैं कि कौन सी स्टूडेंट को physics का प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि neet में खासकर जो डायरेक्ट डायमेंशन फार्मूला पूछा जाता है तो इलेवन ट्वेल्थ क्लास के जो हमारा सिलेबस है उसी के अंदर पूछा जाता है। तो अब सवाल ये होता है कि हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास का जब सिलेबस physics का कंप्लीट करते हैं तो इतने Physical Quantities हैं कि सबका डायमेंशन फार्मूला रटना तो बहुत मुश्किल है, उसको लर्न करना बहुत मुश्किल है, हमारा पूरा टाइम उसी में चला जाएगा और भूल भी जाएंगे। नियर अबाउट इलेवन ट्वेल्व दोनों को करके 150 से 200 के आस, 200 के आसपास Physical Quantities हो जाएंगे। बाप रे, अब 200 Physical Quantities को याद करना बहुत मुश्किल काम है। फिर बोलोगे सर निकाल लेंगे, तो निकालना भी बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि एक को निकालने के लिए बहुत दूर तक उसको अपने को याद रखना पड़ता है। यहाँ देख रहे हो आप कि भाई मेरे को यदि प्रेशर का निकालना है तो फोर्स तो पता होना चाहिए ना। अब बोलोगे सर मेरे को फोर्स भी याद नहीं है, तब तो बहुत मुश्किल होगा। तो यहाँ पर मैं आपको 20 डायमेंशन फार्मूला का कलेक्शन दे रहा हूँ, ओनली 20। अब आपको आश्चर्य लग रहा होगा कि 200 को मैंने 20 कर दिया। तो ये हमारा एक्सपीरियंस है, हमको मालूम है, हमको मालूम है कि neet में पूछेगा तो क्या पूछेगा। ये आपको नहीं पूछेगा फोर्स प्रेशर एरिया, ये नहीं पूछेगा आपको, वहां आपको पूछेगा कांस्टेंट का Physical क्वांटिटी। आज तक जितने बार neet में क्वेश्चन में जो पूछा है Physical Quantities के डायमेंशन, उसमें 99.9% टाइम में कांस्टेंट का ही पूछा है। Like universal gravitational constant, resistance, Maxwell Boltzmann constant, coefficient of elasticity, coefficient of viscosity, ये सब पूछा गया है। तो हमने बहुत मेहनत करके इसका एक कलेक्शन बनाया है 20 का, वो मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा हूँ, वो आप कर लो तो neet के लिए आपके उसके क्वेश्चन बिल्कुल बन जाएंगे। ये मेरी श्योरिटी है, इसमें आप जरा सा भी डाउट नहीं करना, ये मेरी श्योरिटी है। इतना लॉन्ग मुझे एक्सपीरियंस है और मुझे मालूम है कि कैसा Physical क्वांटिटी पूछेगा। तो ये है हमारा वो कलेक्शन। देखो, Some Special Dimensional फार्मूला, ये चार्ट आप स्क्रीनशॉट ले लो या प्रिपेयर कर लो, वीडियो को पॉज करके आप इसको लिख लो। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको, जिसमें सबसे पहले मैंने लिखा है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। तो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट का ये होगा, और 20 को आपने लर्न कर लिया। सुनो मेरी बात, मैं थोड़ा आइडिया दे रहा हूं आपको neet के लिए। आपने यदि 20 Physical Quantities को लर्न कर लिया तो आपका टाइम बचेगा। जैसे आपने सीधा याद किया हुआ है तो आप क्वेश्चन में देखो इसका बी टिक की आगे निकल गए। तो क्या होता है जी, जब neet में अपने को जब 45 क्वेश्चन सॉल्व करना होता है तो मैं हमेशा स्टूडेंट को सजेस्ट करता हूं कि कम से कम 10, 15, 20 के आसपास क्वेश्चन आपके पास स्ट्रेट फॉरवर्ड वाले रहना चाहिए, जो लर्न किए हुए कॉन्सेप्ट पर आएगा या जो बेसिक कॉन्सेप्ट है physics का उस पर आएगा, neet में 100% आएगा। तो सपोज आप 10-15 क्वेश्चन भी डायरेक्ट मिल गए आपको, तो वो डायरेक्ट क्वेश्चन के बाद क्या होगा, आपको दूसरे क्वेश्चन को बनाने के लिए उसके लिए टाइम मिलेगा, आपको उसके लिए टाइम मिलेगा, आप उसको टाइम दे पाओगे। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात कि वो आपको सॉलिड मार्क्स हो गया, उसमें आपने टाइम नहीं लिया।
तो उस तरह का क्वेश्चन आएगा तो लर्न करना मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा होगा। ये मेरा आपको पर्सनल सजेशन है। तो यहाँ पर देखो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी का ये होता है। देखो सब कांस्टेंट का मैंने लिया है। Coefficient of self and mutual induction, ये मैग्नेटिक फ्लक्स। अभी आपको जब मैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है, मैंने आपको स्टार्टिंग में यह बात बताया कि हर चैप्टर के बाद में हम आपको एमसीक्यूज कराएंगे neet और आईआईटी के लेके, तो वहाँ पर मैं इस तरह के क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। वो क्लास आप लेना तो उस क्लास से आपको पता चलेगा कि neet में क्वेश्चन कैसे आएंगे। ओके, तो ये हो जाएगा। देखो फिर देखो magnetic induction, magnetic moment, resistance, capacitance, specific resistance, ये सब। ये रेजिस्टेंस का तो neet में आ चुका है, मुझे याद है, ये मेरे ख्याल से रिपीट भी हो चुका है क्वेश्चन रेजिस्टेंस का। उसके बाद ये है नेक्स्ट टेन, टेन टेन का दो पार्ट में मैं आपको दे रहा हूँ और दोनों पार्ट को आप इस तरह से, ठीक है, मैं आपको क्लास लेते समय स्क्रीन के साइड से हट भी जा रहा हूँ ताकि जो स्टूडेंट स्क्रीन शॉट लेना चाहें वो ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये बोला, ये भी सॉरी क्या हुआ, ये भी क्या है, ये भी neet में आया हुआ है, ये क्वेश्चन भी neet में आया हुआ है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट भी क्या है, इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट तो सभी हैं, आप ट्वेंटी में आपको गेसिंग नहीं करना है, तो पूरे आपको इसको लर्न कर लेना है, ये आपके लिए बहुत बेस्ट होगा। ओके, तो ये ट्वेंटी आप लर्न कर लो। निकालना मैं आपको सिखा दिया, लेकिन इनको आप मत निकालो, इनको निकालोगे कई घंटे लगेंगे। वैसे मैं सबको निकाल के बता सकता हूँ अभी आपको, लेकिन मतलब नहीं है, आप कोशिश करो कि याद हो जाए। वैसे निकालना तो आप सीख ही गए, फार्मूला रहेगा आपके पास, फार्मूला में आप पुटअप करते जाओगे और क्या करना है आपको, ठीक है। तो ये हमारा हो गया डायमेंशन फार्मूला। अब यहाँ पर हम देखते हैं dimension of similar physical quantities. ये मेरा बहुत बेहतरीन कलेक्शन है, आपको किसी एक जगह पर ऐसा कंटेंट्स बहुत मुश्किल से मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये हमने बहुत मेहनत करके ऐसे Physical Quantities को कलेक्ट किया है जो सिमिलर टाइप के हैं। मतलब यहाँ पर आप मेरा कलेक्शन देखो कि मैंने क्या किया है, बहुत से Physical Quantities का सेम टाइप का डायमेंशन होता है, बहुत से फिजिकल क्वांटिटी का सेम टाइप का डायमेंशन होता है, और यदि आप सेम टाइप के डायमेंशन फार्मूला को लर्न कर लेते हैं तो उससे दो फायदे। पहला फायदा ये कि कई Physical Quantities का एक साथ आपको लर्न हो गया, माने चार पांच का आपने एक बार में लर्न कर लिया। ये सब ट्रिक्स हैं, प्रिपरेशन के ट्रिक्स हैं, ये प्रिपरेशन के ट्रिक्स हैं। यदि इस तरह से आप प्रिपेयर करते हो तो आपको बहुत कम मेहनत लगेगा। और neet में एक परमानेंट क्वेश्चन आ रहा है क्या कि फोर ऑप्शन में से किस Physical Quantity का डायमेंशन फार्मूला बाकी तीन से अलग है। बड़ी परेशानी होती है इस क्वेश्चन में। मुझे मालूम है कि मैं रेगुलर neet का क्लास ले रहा हूं, मुझे पता है कि इस तरह के क्वेश्चन में स्टूडेंट कंफ्यूज बहुत होते हैं। मतलब क्या करेगा वो, फोर ऑप्शन में थ्री Physical Quantity ऐसे रहेंगे जिनका सेम डायमेंशन है और एक उसको डिफर करेगा, एक उसमें से अलग रहेगा, तो उस अलग Physical Quantity का डायमेंशन बताने में बहुत प्रॉब्लम होता है। तो ये वाला मेरा चार्ट यदि आप प्रिपेयर कर लोगे तो इस चार्ट को प्रिपेयर करने के बाद, इस चार्ट को प्रिपेयर करने के बाद आपको कभी भी ऐसा कंफ्यूजन नहीं आएगा। तो ध्यान से सुनो ये किस तरह से। तो पहला देखो, frequency, angular frequency, angular velocity और वेलोसिटी ग्रेडियंट, इतने सबका डायमेंशन ये होता है। इसके सबका dimension M naught L naught T to the power minus one होता है। Clear? Work, energy and torque, ये तीनों का dimension formula M L square T T minus two. मतलब क्या फायदा होगा, आपको वर्क का याद है तो एनर्जी और टार्क भी आपको याद हो गया साथ ही साथ, तो इससे वर्क बहुत आसान हो जाता है। एक्चुअल में आप हमेशा एक बात ध्यान रखना, आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सक्सेस होना है तो हार्ड वर्क के साथ साथ आपको स्मार्ट वर्क भी चाहिए। जब तक आप हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क नहीं करोगे तब तक आपको सक्सेस नहीं मिलेगा। बहुत से लोग हार्ड वर्क करते हैं without any direction, without any guidance, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, सोलह घंटा, सत्रह, अठारह, बीस घंटा पढ़े जा रहे हैं और रिजल्ट नहीं आ रहा है। तो हार्ड वर्क तो जरूरी है, ऐसा नहीं कर रहा हूं कि हार्ड वर्क मत करो, हार्ड वर्क तो जरूरी है, बट एक प्रॉपर डायरेक्शन में। ये डायरेक्शन है जो मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ, वो प्रॉपर डायरेक्शन है कि इस तरह से आप उसको अच्छा कर सकते हैं। ओके, तो ये हो जाएगा वर्क, एनर्जी, टार्क। इसके बाद आप देखो pressure, stress, coefficient of elasticity, energy density, energy density, इतने का Physical Quantities का, प्रेशर का, स्ट्रेस का, कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी का और एनर्जी डेंसिटी का, ये सब का डायमेंशन फार्मूला ये होगा M L to the power minus one T to the power minus two, ये होगा। ओके, इसके बाद देखो मास एंड इनर्शिया, मास और इनर्शिया का वो होगा, फिर force, thrust, weight, energy gradient ये होगा, surface tension, surface energy, force gradient और स्प्रिंग कांस्टेंट इसका ये होगा। और नीचे देखो strain, refractive index, refractive, relative density, angle, solid angle और डिस्टेंस ग्रेडियंट, ये सब क्या है, डायमेंशन लेस है। ये लास्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब डायमेंशन लेस है। देखो M L M M power zero, L power zero और टी पावर जीरो, ये क्या है, डायमेंशन लेस Physical Quantity है।
ये डायमेंशनलेस Physical Quantity है। तो ये है हमारा बहुत स्पेशल कलेक्शन, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लो और इसको नोट्स में बनाओ। ये सब कलेक्शन आपको बहुत मेहनत से मिलेगा। देखो, मैं एक बात आपसे बहुत गंभीरता से शेयर करता हूँ कि मैं अपने यूट्यूब के क्लास पर ही उस लेवल का कंटेंट्स प्रोवाइड कराना चाहता हूँ जो कोई स्टूडेंट IIT-JEE/NEET का तैयारी कर रहा है वह भी विदाउट सिंगल रुपीस खर्च किए यहाँ से पूरा कंटेंट्स हो पा जाए। सिर्फ मुझे आपका मेहनत चाहिए, सिर्फ मुझे आपका मेहनत चाहिए। यदि आप मेरे साथ ईमानदारी से मेहनत करते हो तो मैं आपको श्योर कराता हूं कि मेरे सब्जेक्ट में आप दोनों कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत अच्छा करोगे, ये श्योरिटी है। लेकिन आपको करना पड़ेगा। इतना सिस्टमेटिक आपको मैं सब चीज़ प्रोवाइड कराऊंगा पूरे क्लास में, हर क्लास में, पूरा इलेवंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस कंप्लीट करते तक इस तरह से मैं आपको बताऊंगा कि आप बस उसमें मेहनत करो। ओके, नेक्स्ट देखो सम Typical Quantities, ये तो और मजेदार है। सम Typical Quantities का मतलब क्या है? यहां पर Typical Quantities है क्या? Typical Quantities मैं किसको बोल रहा हूं? Typical Quantities मैं उनको बोल रहा हूं जो क्या है, जिनके डायमेंशन फार्मूला नाम से नहीं पता चलता, समझ में नहीं आता कि ये क्या है, समझ में नहीं आता कि क्या है। जैसे मास डेंसिटी, अब मास डेंसिटी जब अपन सुनते हैं तो बहुत अजीब लगता है कि भाई मास डेंसिटी होता क्या है, मास डेंसिटी क्या होता है, ये नाम से अजीब लगता है। तो मास में जब लेंथ को डिवाइड करते हैं तो उसको मास डेंसिटी कहते हैं, और ये हो गया M L to the power minus one T naught. देखो तो ये टिपिकल का मेरा कलेक्शन क्या है कि कभी-कभी कुछ ऐसे Physical Quantities के डायमेंशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ दिए जाते हैं कि वहां पर क्या होता है, स्टूडेंट तो एकदम कंफ्यूज, उसको पता ही नहीं चलता, अरे ऐसा Physical Quantity मैं सुना नहीं था जैसे लगता है। तो ये इसका मेरा कलेक्शन है, इसको आप अच्छे से करना। डिस्टेंस इन एंथ सेकंड, जब डिस्टेंस वर्ड आता है तो स्टूडेंट उसको समझ लेता है कि ये डिस्टेंस पूछ रहा है, बहुत कंफ्यूजन करने वाला है। Distance travel in nth second, अभी आप आगे पढ़ोगे तो distance travel in nth second में क्या लगता है कि डिस्टेंस है, लेकिन डिस्टेंस नहीं है, वो टाइम की भी बात कर रहा है, तो डिस्टेंस के साथ टाइम की बात करें तो वेलोसिटी है, तो इसका डायमेंशन ये वेलोसिटी का डायमेंशन होगा। देखो इसका डायमेंशन वेलोसिटी का डायमेंशन होगा, जबकि नाम सुनने से कैसे लगता है, नाम सुनने से लगता है कि वो डिस्टेंस बोल रहा है, नाम सुनने से लगता है कि वो डिस्टेंस बोल रहा है, ठीक है। इसके बाद देखो rate of flow, rate of flow, rate of flow मतलब क्या होता है, कहीं भी कोई लिक्विड या एयर फ्लो हो रहा है वो रेट ऑफ फ्लो कहलाता है। M naught L square T to the power minus one, ये इसका डायमेंशन है। इसके बाद देखो सरफेस एनर्जी, सरफेस एनर्जी का फार्मूला होता है M L naught T to the power minus two. Velocity gradient, velocity gradient ये होता है। एक चीज ध्यान में रखना, जब भी आपको किसी भी Physical Quantity में ग्रेडियंट बोले, तो लेंथ को डिवाइड कर देना है। Gradient means divided by length. किसी भी, जैसे कहीं पर आपको पूछे फोर्स ग्रेडियंट, तो परेशान मत होना, फोर्स में लेंथ को डिवाइड कर दो, फोर्स ग्रेडियंट हो जाएगा। प्रेशर ग्रेडियंट बोल दे तो प्रेशर अपॉन लेंथ। किसी भी पोटेंशियल ग्रेडियंट बोल दे तो पोटेंशियल अपॉन लेंथ। ये बहुत इंपॉर्टेंट नॉलेज है, ध्यान रखना। तो किसी भी Physical Quantity का यदि आपको ग्रेडियंट बोले तो ग्रेडियंट बोलने का मतलब ही है कि आपको उसमें लेंथ को डिवाइड करना है। ग्रेडियंट बोलने का मतलब ही है कि उसमें आपको लेंथ को डिवाइड करना है। जब भी हम किसी Physical Quantity में लेंथ को डिवाइड करेंगे तो उसको हम ग्रेडियंट कहेंगे, ठीक है। इसके बाद देखो प्रेशर ग्रेडियंट, प्रेशर ग्रेडियंट मैंने यहाँ पर निकाला है। देखो तो प्रेशर में हमने लेंथ को डिवाइड किया, प्रेशर होता है M L to the power minus one T to the power minus two, उसमें लेंथ को डिवाइड किया तो M L to the power minus two हो गया। अभी मैंने प्रेशर निकाल के आपको यहाँ पर बताया है। उसी तरह से रिलेटिव डेंसिटी और रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है। तो रिलेटिव डेंसिटी का कितना होता है M naught L naught T naught, और रिलेटिव वेलोसिटी का M naught L T to the power minus one. तो डेंसिटी, रिलेटिव डेंसिटी हो तो डायमेंशनलेस है और रिलेटिव वेलोसिटी डायमेंशनलेस नहीं होता, क्योंकि रिलेटिव डेंसिटी निकालने के लिए हम एक डेंसिटी में दूसरे को डिवाइड करते हैं, लेकिन रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड करने के लिए एक वेलोसिटी में दूसरे वेलोसिटी को माइनस करते हैं। देखो कितना, कितना सूक्ष्मता से मैंने इस चीज को कलेक्शन में लिया है। एक रिलेटिव डिवीजन है, एक रिलेटिव माइनस है, तो जब डिवीजन में रिलेटिव निकालेंगे तो डायमेंशनलेस होगा, लेकिन माइनस में जब हम रिलेटिव निकालेंगे तो चेंज नहीं होगा। तो ऐसे नहीं है, इसको बहुत मेहनत करके हमने इसको कलेक्शन किया है और ध्यान से समझना। रिलेटिव डेंसिटी डायमेंशनलेस है, लेकिन रिलेटिव वेलोसिटी ये डायमेंशनलेस नहीं है। दोनों का डिफरेंस आपको समझ में आया? ये डेंसिटी निकालने के तरीके पर डिपेंड करता है। ओके, इसमें कुछ और है, देखो ये, अच्छा ये टिपिकल टाइप के हो गए, हाँ ठीक है, टिपिकल इतने हैं। तो टिपिकल टाइप के जो Physical Quantities हैं वो इतने होते हैं, ठीक है। इसके बाद देखो ये हमारा अब नेक्स्ट टॉपिक पर हम आते हैं, ये है Principle of Homogenity. Principle of Homogenity, थोड़ा इसको ध्यान से समझना। Principle of Homogenity का मतलब क्या होता है, यहाँ पर मैंने डेफिनेशन भी लिख दिया है। मतलब डायमेंशन फार्मूला का एक खासियत है क्या, कि किसी भी फिजिकल रिलेशन में, कोई भी मान लो हमारे पास कोई Physical Quantities के बीच में रिलेशन है, दैट इज कॉल्ड फार्मूला।
तो इसका जो लेफ्ट हैंड साइड का जो डायमेंशन होगा वह राइट हैंड साइड के डायमेंशन के इक्वल होगा। The dimension of left hand side is equal to the dimension of right hand side. Okay, तो ये दोनों क्या होगा, एक दूसरे के इक्वल होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जैसे हम Physical Quantities को सम या डिफरेंस करते हैं, नॉट मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन। जब किसी भी Physical क्वांटिटी को हम सम करते हैं या डिफरेंस करते हैं, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के लिए अप्लाई नहीं होता, ध्यान रखना। तो जब कब हम किसी Physical क्वांटिटी को सम करते हैं या डिफरेंस करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि वो दोनों सेम रहेंगे तभी सम होंगे। फॉर एग्जाम्पल, किलोग्राम के साथ आप किलोग्राम ही ऐड करोगे, किलोग्राम के साथ आप लीटर ऐड नहीं कर सकते। That means same type of physical quantities are added और सब्सट्रैक्ट। ठीक है, दो Physical क्वांटिटी को यदि आपको ऐड करना है या सब्सट्रैक्ट करना है तो दोनों सेम टाइप के होने चाहिए, अदरवाइज वो ऐड और सब्सट्रैक्ट नहीं होंगे। मल्टीप्लाई और डिवाइड हो सकते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड तो किसी का हो सकता है, जैसे मीटर पर सेकंड, तो मीटर में सेकंड डिवाइड हुआ है, लेकिन मीटर प्लस सेकंड नहीं हो सकता, मीटर प्लस सेकंड नहीं हो सकता, मीटर के साथ सेकंड ऐड नहीं हो सकता, मीटर के साथ सेकंड डिवाइड जरूर हो सकता है, मल्टीप्लाई भी हो सकता है। ये कहलाता है Principle of Homogenity. बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पर मैं एक एग्जांपल उसको समझा रहा हूँ। देखो यहाँ पर हम लिखा है the dimension of all terms on the two sides of a correct physical quantities must be same. ठीक है, ये कहलाता है Principle of Homogenity. ये इक्वेशन मस्ट बी सेम ये होता है। अब यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, बहुत बेस्ट एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिया है आपको इसको समझाने के लिए। ये एग्जाम्पल neet में पूछा जा चुका है, ये neet का क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर का। V equal to A T plus B upon T plus C, और इस क्वेश्चन में बोला गया है, इस एग्जाम्पल से मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि Principle of Homogenity क्या है। Find the dimension of A B and C, find the, find the dimension of A B and C. यहाँ पर हमको ए बी और सी का डायमेंशन फाइंड करना है, ये जो रिलेशन दिया है उसके हेल्प से, ठीक है। तो इसके हेल्प से अपने को डायमेंशन फाइंड करना है। तो जब इसका डायमेंशन हमको फाइंड करना है तो यहाँ पर कौन सा कॉन्सेप्ट यूज होगा ये ध्यान रखना। यहाँ पर Principle of Homogenity हम यूज करेंगे, थोड़ा ध्यान से सुनना। हमारे पास जो रिलेशन यहाँ पर दिया हुआ है उस रिलेशन में देखो, ये जो लेफ्ट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड क्या है, वेलोसिटी है, यह वेलोसिटी है। तो नेचुरली राइट हैंड साइड भी क्या होगा, वेलोसिटी होगा। कॉन्सेप्ट क्लियर? क्योंकि Principle of Homogenity कहता है कि dimension of left hand side is always equal to the dimension of right hand side. तो लेफ्ट हैंड साइड जब वेलोसिटी है तो राइट हैंड साइड भी क्या होगा, वेलोसिटी है, होगा। क्लियर? अब एक इंडिपेंडेंट टर्म ये है और एक इंडिपेंडेंट टर्म ये है, तो ये दोनों भी वेलोसिटी होंगे।
क्यों होगा भाई? क्योंकि वेलोसिटी ही वेलोसिटी के साथ सम होके वेलोसिटी होगा। देखो कितने मजेदार बात है, एक अकेला क्वेश्चन, एक चीज आप ध्यान रखना, कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए 50 क्वेश्चन नहीं चाहिए। कॉन्सेप्ट क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए एक क्वेश्चन सफिशियंट होता है, लेकिन सवाल यह है कि आपको उतने डेप्थ तक उसको समझना पड़ेगा। और एक कंसेप्ट क्लियर हुआ तो आप उस सिमिलर टाइप के हजारों क्वेश्चन बना सकते हैं। physics में सक्सेस ऐसे हुआ जाता है। नंबर ऑफ क्वेश्चन उतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितना नंबर ऑफ कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। आप हजारों क्वेश्चन कर लो, यदि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो हजार क्वेश्चन बेकार हैं। लेकिन आपने कुछ लिमिटेड क्वेश्चन किया हुआ है और उसके आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप कभी भी उनसे रिलेवेंट न्यू क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ये चीज को आपको हमेशा ध्यान में रखना है मेरे सब्जेक्ट में, physics में बहुत जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन को बताऊं तो इस तरह का क्वेश्चन आपसे बन जाना चाहिए। देखो लेफ्ट हैंड साइड वेलोसिटी है, राइट हैंड साइड में भी ये टर्म्स वेलोसिटी होगा, ये टर्म भी क्या होगा, वेलोसिटी होगा। इतना हमने क्लियर कर लिया। अब देखो मैं बहुत शॉर्ट में आपको इसको निकाल के बता रहा हूं। अब हम मैं नीचे में बात करता हूं। अब इसके नीचे में मैं बात करूं यहां पर, तो यहां पर देखो टाइम जो है वह सी के साथ में ऐड हो रहा है। आप देखो टाइम ऐड हो रहा है किसके साथ में, सी के साथ में, टी प्लस सी है। तो सी टाइम के साथ ऐड कब होगा, जब वो भी टाइम होगा। टाइम के साथ किलोमीटर थोड़ी ऐड होगा। तो सी का डायमेंशन तो वैसे ही पता चला गया, सी का डायमेंशन तो ओरल पता चला गया। तो क्या लिख लेंगे होंगे यहाँ पर, पहले हम सी का ही लिख लेते हैं। हम लिख लेते हैं dimension, dimension of C equal dimension of, dimension of क्या, टी, टी टाइम है यहाँ पर। तो सी का डायमेंशन क्या हो जाएगा, सीधा M naught L naught T, ये निकल गया। एक आंसर तो हमारा ये निकल गया। क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई आपको। अब देखो, अब मैं ए टी पर बात करता हूं। अब ए टी वेलोसिटी है, क्यों वेलोसिटी है, क्योंकि ये भी वेलोसिटी, ये भी वेलोसिटी, तभी दोनों का sum velocity, velocity plus velocity equal to velocity होगा। तो ए टी वेलोसिटी का डायमेंशन के इक्वल होगा। तो अब हम लिख सकते हैं डायमेंशन ऑफ, अब मैं शॉर्ट में लिख देता हूं, dimension of A T equal dimension of velocity. तो डायमेंशन ऑफ ए टी मतलब ए इंटू टी होगा, ए का तो फाइंड करना है, टी टाइम है, और dimension of velocity L T to the power minus होगा, टी को उधर ट्रांसफर कर दो तो ए इक्वल टी उधर ट्रांसफर होकर डिवाइड होगा तो L T to the power minus two होगा, डिवाइड होकर ऊपर चला जाएगा, दैट इक्वल इसको हम लिख सकते हैं M naught L T to the power minus two. ये हो गया एक आंसर। कितना आसान काम है, आप देखो, एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ तो ये हो जाएगा हमारा Dimension of A, A निकाल लिया हमने। अब हमको पीछे आप देखो कि यहाँ पर देखो ये b upon T plus C, ये complete b upon T plus C velocity है, पूरा कंप्लीट ना, क्योंकि b upon T plus one is T plus C single terms, वो अकेला टर्म्स है। तो b upon T plus C, dimension of b upon T plus C, dimension of b upon T plus C equal क्या होगा ये, dimension of velocity. Dimension of b upon T plus C equal to dimension of velocity, तो ये हो जाएगा b upon dimension of T क्या है, टी है, और सी भी क्या है, टी है, दोनों टी है। That equal dimension of V A क्या हो जाएगा, L T to the power minus one, L T to the power minus one ये होगा। दैट इंप्लाइज अब यहाँ पर बी अपॉन ये टू टी होगा, that equal L T to the power minus one. लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर टू कांस्टेंट है और टू कांस्टेंट है तो उसका हम डायमेंशन नहीं लिखेंगे, क्योंकि वो कांस्टेंट का डायमेंशन नहीं होता। तो सीधा सीधा हम फिर डायमेंशन ऑफ बी लिखेंगे, that implies dimension of B equal to T उधर जाके मल्टीप्लाई होकर इसके साथ जीरो हो जाएगा, तो L T to the power zero, that means ये हो जाएगा M naught L T naught, ये हो जाएगा बी का डायमेंशन, ये इसका एक आंसर हो जाएगा। इस तरह से देखो कि Principle of Homogenity पर मैं आपको एक क्वेश्चन बताया, और Principle of Homogenity पर यह neet में आया हुआ क्वेश्चन है कि find the dimension of A B and C. तो इस तरह से V equal to A T plus B upon T plus C में हम सबके डायमेंशन फाइंड कर सकते हैं। ओके, इस तरह से ये डायमेंशन में होमोजेनिटी का जो हमारा कॉन्सेप्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको आपको बहुत अच्छे से करना है। और भी क्वेश्चन आपको खुद से करने हैं, और ऐसे मैं न्यूमेरिकल्स कराऊंगा तो न्यूमेरिकल्स कराते समय मैं आपको इसके और क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। तो न्यूमेरिकल्स कराते समय आपको जो क्वेश्चन कराऊंगा उससे आपकी और अच्छे प्रैक्टिस हो जाएगी। Now next topic is dimensional analysis and its applications. देखिए अब हम एक ऐसे टॉपिक पर बात कर रहे हैं जो Dimensional Analysis का एप्लीकेशन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हमको ये पता चलता है कि हमने अभी जो डायमेंशन फार्मूला पढ़ा, अभी हमने यहाँ पर जो डायमेंशन फार्मूला पढ़ा, ये डायमेंशन फार्मूला का यूज़ क्या है, इसका एप्लीकेशन क्या है, ये टॉपिक हमको अब यहाँ पर पढ़ना है। जनरली स्कूल एग्जाम में टीचर्स इस पे क्वेश्चन देते ही हैं, स्कूल एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन आता ही है। तो एप्लीकेशन इसका क्या है, जो हमने डायमेंशन फार्मूला एम एल टी पढ़ा, इसके फोर एप्लीकेशंस हैं। वन बाय वन हम एक एक एप्लीकेशन को इसमें आपको एक्सप्लेन करते हैं। ये हमारा फर्स्ट एप्लीकेशन है to check the correctness of a physical equation. ये फर्स्ट एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन क्या कहता है देखो कि हमको करेक्टनेस चेक करना है। To check the correctness of any physical equation और फार्मूला। फिजिकल इक्वेशंस को ही हम क्या बोलते हैं, फार्मूला कहते हैं। तो physics में अपने पास जो फार्मूला होता है, कोई भी फार्मूला हो, एनी वन, कोई भी फार्मूला अपने पास हो, हम उसका करेक्टनेस चेक कर सकते हैं। करेक्टनेस चेक कर सकते हैं मतलब हम बता सकते हैं कि वो फार्मूला करेक्ट है कि नहीं है, वो फार्मूला सही है कि नहीं, ये हम बता सकते हैं। तो इस तरह से हमको यहाँ पर देखना है कि ये जो रिलेशन हमने एक एग्जाम्पल यहाँ पर लिया हुआ है, S equal to U T plus half A T square, ये फार्मूला हमने यहाँ पर लिया है S equal to U T plus half A T square, इसका हमको करेक्टनेस चेक करना है। ठीक है, चलिए तो इसका हम करेक्टनेस चेक करें तो कैसे चेक करेंगे, इस एग्जाम्पल के हेल्प से हम आप इसको इसके पहले एप्लीकेशन को एक्सप्लेन कर रहे हैं। ठीक है, पहला एप्लीकेशन है to check the correctness of physical equation, और उसके लिए हमने एक एग्जाम्पल लिया है कि S equal to U T plus half A T square, जो कि सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन है, ये इक्वेशन सही है कि नहीं ये हमको चेक करना है। तो इसका प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहले क्या करोगे, इसमें जो Physical Quantities यूज हुए हैं, एक बार मैं रिलेशन को लिखता हूँ, S equal U T plus half A T square, S equal to U T plus half A T square. इसके बाद हमको देखना है कि इसमें जितने भी Physical Quantities यूज हुए हैं वो कौन-कौन से Physical Quantities हैं। तो सबसे पहले ये, ये हमको पहचानना है कि एस यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है, तो सबका हम डायमें-, सबका हम लोग यहाँ पर डायमेंशन फार्मूला लिखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले here dimension of S, dimension of S, यहाँ पर एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, तो उसका डायमेंशन क्या हो जाएगा, M naught L T naught, ये हमको पता है। इसके बाद जो Physical क्वांटिटी यूज हुआ है यू, तो dimension of, dimension of U, U यहाँ पर वेलोसिटी है, तो वो हो जाएगा M naught L T to the power minus one, ये इसका डायमेंशन होगा। Dimension of T, dimension of T, T time है, तो टाइम का डायमेंशन हो जाएगा M naught L naught T, ये होगा। अब देखो डायमेंशन ऑफ ए जो कि एक्सेलरेशन है, तो dimension of Dimension of A acceleration equal to क्या हो जाएगा, M naught L T to the power minus. यहाँ पर एक बात आप ध्यान रखना कि डायमेंशन फार्मूला का एप्लीकेशन आप तभी एक्सप्लेन कर पाओगे जब आपको सभी Physical Quantities जो उस फार्मूला में यूज हुए हैं उसका डायमेंशन फार्मूला पता हो। जैसे इनके डायमेंशन फार्मूला आपको पता ना हो तो इसका आप करेक्टनेस चेक ही नहीं कर सकते। इसलिए सबसे पहला रिक्वायरमेंट है आपका कि आप डायमेंशन फार्मूला का, आ, याद करो उसके फार्मूले, तभी एप्लीकेशन आप एक्सप्लेन कर पाओगे। इतना लिखने के बाद इसका मेथड ये है कि डायमेंशन फार्मूला जो हमारा रिलेशन दिया है Physical क्वांटिटी पर, जो रिलेशन दिया है, फार्मूला दिया है, उसमें लेफ्ट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड के डायमेंशन को वन बाय वन, अलग अलग लिखेंगे। तो सबसे पहले dimension of left hand side, सबसे पहले हम निकालेंगे dimension of L H S, left hand side. तो लेफ्ट हैंड साइड में अकेला Physical क्वांटिटी है और उसका डायमेंशन है M naught L T naught. ये है, सपोज ये रिलेशन नंबर फर्स्ट है। तो हमने dimension of left hand side निकाल लिया। अब निकालेंगे dimension of right hand side. Dimension of right hand side, तो राइट हैंड साइड का डायमेंशन फाइंड करने के लिए इसमें जो जो वैल्यू पुटअप, अ, यूज हुआ है वो सभी का वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप करेंगे। तो यू का डायमेंशन फार्मूला हम यूज करेंगे। देखो ये M, M naught L T to the power minus one, ये यू का हो गया। इसके बाद हम टी का यूज़ करेंगे, तो देखो ये टी है इंटू टी, टी का यूज़ करेंगे तो हो जाएगा M naught L naught T, ये हो गया। और प्लस वन अपॉइंट टू, अब हमको एक्सेलरेशन का यूज़ करना है तो एक्सेलरेशन का हो जाएगा M naught L T to the power minus two, और टाइम का हमको यूज़ करना है तो ये हो जाएगा एम नॉट एल नॉट और टी इसका स्क्वायर, इस तरह से इसका। तो हमने सभी के डायमेंशन फार्मूला को वहाँ पर पुटअप कर दिया जो हमने यहाँ पर लिस्ट में लिखा था। अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई करेंगे, देखो एम एम के साथ मल्टीप्लाई होगा तो एम में दोनों का पावर जीरो है तो M to the power zero ही हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर एल एल के साथ मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पर पावर वन है, वहाँ पर जीरो है तो एल ही होगा। यहाँ का टी पावर माइनस वन है, यहाँ पर टी का पावर वन है तो minus one plus one add होके जीरो हो जाएगा, तो हो जाएगा T to the power zero, ये हो गया। अब प्लस देखो यहाँ पर one upon two, one upon two, यहाँ पर एम नॉट एम नॉट तो एम तो पावर नॉट ही रहेगा। यहाँ पर एल का पावर वन है, वहाँ पर एल का पावर जीरो है तो वह एल ही रहेगा। यहाँ पर देखो टी का पावर माइनस टू है, यहाँ पर टी का स्क्वायर होगा तो plus two, minus two plus two zero हो जाएगा, तो टी का पावर जीरो हो जाएगा इस तरह से। अब देखो दोनों सेम क्वांटिटी है, M naught L T naught, M naught L T naught, ये वन है ये हाफ है, तो one plus one upon two three by two हो जाएगा।
इस तरह से हम इसको क्या लिख सकते हैं, दैट इक्वल, अब हम इसको लिख सकते हैं three by two M naught L T naught, ये लिख सकते हैं। अब अभी मैं आपको बताया कि जो कांस्टेंट होता है उसका कोई डायमेंशन नहीं होता, तो थ्री बाई टू को यहाँ से हटा सकते हैं, दैट इक्वल ये हो जाएगा M naught L T naught, ये होगा ये रिलेशन नंबर टू। अब देखो रिलेशन फर्स्ट से देखो, रिलेशन फर्स्ट से लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन वही है जो राइट हैंड साइड का डायमेंशन है। तो यहाँ से हमको ये पता चला कि from first and second, since from first and second, first and second से क्या पता चला, dimension of, dimension of left hand side equal dimension of R H S right hand side, ये हमको पता चला। इस तरह से हमको क्वेश्चन में पूछा है करेक्टनेस, करेक्टनेस तो हमको यहाँ से आंसर क्या मिलेगा कि वह क्या है, करेक्ट है। तो लास्ट में क्या लिखेंगे, therefore relation is correct, relation correct है यदि दोनों इक्वल नहीं आता, यदि लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन राइट हैंड साइड के इक्वल नहीं आता तो रिलेशन क्या हो जाता, इनकरेक्ट हो जाता। तो यहाँ पर डायमेंशन का जो रिलेशन हमको दिया था वो करेक्ट है। तो बस एक क्वेश्चन से आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। जो भी Physical Quantity का आपका चेक करने बोलेगा उसके लेफ्ट हैंड साइड के डायमेंशन निकालना है, उसके राइट हैंड साइड के डायमेंशन निकालना है, और दोनों डायमेंशन यदि इक्वल हो जाए तो यहाँ पर चेक हो जाएगा कि वह करेक्ट है। ओके, ये हुआ हमारा first application. Now second application is to establish relation between different physical quantities. ये इसका सेकंड एप्लीकेशन है। सेकंड एप्लीकेशन में क्या कहता है, to establish relation between different physical quantities. Different different type के हमारे पास जो Physical Quantities है, ये डिफरेंट Physical Quantities के हमको क्या करना है, रिलेशन, उनके बीच में रिलेशन फाइंड करना है। और उसके लिए हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है। देखो एक एग्जाम्पल ध्यान से समझो। ये एप्लीकेशन क्या बताएगा कि हमको मालूम है कि जो Physical Quantities में रिलेशन होते हैं जिसको हम फार्मूला कहते हैं, तो हम डायमेंशन फार्मूला के हेल्प से इनमें रिलेशन फाइंड कर सकते हैं, इनमें रिलेशन फाइंड कर सकते हैं। और कैसे रिलेशन फाइंड करेंगे इसके लिए हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया हुआ है। देखो ये एग्जाम्पल है, the velocity of sound wave in a medium depends upon the coefficient of elasticity of the medium and its density. Establish the formula for the velocity of the wave using dimensional method. तो ये हमारा जो क्वेश्चन है इसमें क्या कहा गया है कि वेलोसिटी ऑफ साउंड, यहाँ ध्यान देना, velocity of sound, the velocity of sound waves is in a medium is depends upon, किस किस पर डिपेंड करता है, कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी पर, कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी पर डिपेंड करता है, ठीक है। और किस पर डिपेंड करता है ये, एंड इट्स डेंसिटी, उसके डेंसिटी पर डिपेंड करता है। Establish the formula between them, उनमें क्या करना है, हमको रिलेशन बनाना है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान से समझना, ये एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से समझना इसको। यहाँ पर देखो, जो, जो Physical Quantity डिपेंड करेगा, जो Physical Quantity डिपेंड करेगा उसको लेफ्ट हैंड साइड में लिखेंगे, और जिस पर डिपेंड करेगा, जिस जिस पर करेगा उसको राइट हैंड साइड में हम लिखेंगे। तो यहाँ पर हमको मालूम है कि वेलोसिटी डिपेंड करता है, तो सबसे पहले हम ऐसा लिखेंगे, सिंस वेलोसिटी डिपेंड करता है तो उसको हम लेफ्ट साइड में लिखेंगे v, उसके बाद प्रोपोर्शनल का साइन लगाएँगे। थोड़ा ध्यान देना ना, ये फर्स्ट स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट है। प्रोपोर्शनल का साइन लगाएँगे और जिस जिस Physical Quantity पर वो डिपेंड करेगा, जैसे यहाँ पर किस पर डिपेंड करता है, वो इलास्टिसिटी पर डिपेंड करता है और डेंसिटी पर डिपेंड करता है, उसको राइट साइड में लिखेंगे। तो इलास्टिसिटी का सिंबल हमने ई लिया, ई, और डेंसिटी हमने लिया क्या, डी। इस तरह से V proportional to E into D। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि राइट साइड में जितना भी Physical Quantity आपने लिखा है वो सब का पावर में ए बी सी डी जितना है उसको लिखते जाना है। तो ई के पावर में हमने ए लिख लिया, डी के पावर में हमने बी लिख लिया। इस तरह से पहला लाइन आपको लिखना है। दैट इंप्लाइज जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो v इक्वल टू एक कांस्टेंट का मल्टीप्लाई करेंगे प्रोपोर्शनल कांस्टेंट का, तो ये हो जाएगा E to the power A into D to the power B। ये हो गया रिलेशन नंबर फर्स्ट, ये हमारा रिलेशन फर्स्ट हो गया। अब बाकी काम अभी जैसे हमने किया था, क्या इसमें जितना Physical Quantity यूज हुआ है सबका हमको यहाँ पर डायमेंशन फार्मूला लिखना है, ठीक है। तो चलिए वन वन वाई बाई वन या वेलोसिटी, तो सबसे पहले शॉर्ट में डायमेंशन लिखना है ना, डायमेंशन ऑफ v। तो डायमेंशन ऑफ v कितना हो जाएगा, L T to the power minus one. Power zero को लिखना जरूरी नहीं होता, लास्ट में लिख लेंगे। उसके बाद डायमेंशन ऑफ ई इलास्टिसिटी का। अब देखो ये सब Physical Quantity, इलास्टिसिटी इंपॉर्टेंट है, यहाँ तक आपको लर्न करके रखना पड़ेगा। तो इलास्टिसिटी का जो डायमेंशन फार्मूला होता है वह स्ट्रेस अपान स्ट्रेन होता है। Elasticity equal to stress upon strain, और स्ट्रेन डायमेंशनलेस है तो स्ट्रेस के इक्वल होता है। और स्ट्रेस क्या होता है एक्चुअल में, फोर्स अपान एरिया होता है, ठीक है। स्ट्रेस जो होता है वह फोर्स अपान एरिया होता है, यूनिट एरिया पर जो फोर्स लगता है वो स्ट्रेस कहलाता है। अब फोर्स का अपने को मालूम है M L T to the power minus two, area माने एल स्क्वायर माने प्रेशर अभी मैं निकाला था M L to the power minus one T to the power minus two, ये होगा। तो याद आपको रहे तो अच्छा, ना रहे तो इस तरह से आप निकाल सकते हो। तो डायमेंशन ऑफ इलास्टिसिटी क्या हो जाएगा, ये M L to the power minus one और T to the power minus two, ये हो जाएगा। इसके बाद डायमेंशन ऑफ Dimension of D, density का क्या होता है, डेंसिटी का जो डायमेंशन होता है वह density equal to mass upon volume होता है, ठीक है। तो मास मतलब M L to the power minus three और T to the power zero ये होगा, क्योंकि mass upon volume, density equal to mass upon volume, तो मास अपॉन वॉल्यूम मतलब एल क्यूब। तो इस तरह से आपको इसको लिखना है सबसे पहले। अब ये सभी को लिखने के बाद, ये पूरे Physical Quantities का डायमेंशन लिखने के बाद रिलेशन फर्स्ट में इसको अपने को पुटअप कर देता है। तो चलो अपन इसमें पुट कर दें फ्रॉम फर्स्ट। यहाँ पर हम के का वैल्यू पुटअप नहीं करेंगे क्योंकि उसका डायमेंशन नहीं होता, उसको छोड़ दो। तो लेफ्ट हैंड साइड का क्या है, वेलोसिटी, तो ये हो जाएगा M naught L T to the power minus one. यहाँ पर एम नॉट भी लिख लो, अभी पावर कंपेयर करेंगे ये, और दैट इक्वल, अब यहाँ पर क्या लिखेंगे ई, तो ई का डायमेंशन हमने यहाँ पर लिखा है क्या, M L to the power minus one T to the power minus two to the power A हो गया। इसके बाद डेंसिटी का हो जाएगा M L to the power minus three T naught और इसका पावर क्या बी, ऐसा होगा। अब हमको लेफ्ट हैंड साइड को कुछ नहीं करना है, राइट हैंड साइड को सिंप्लीफाई करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड को वैसे ही रहने दो एज इट इज, तो ये हो जाएगा M naught L T to the power minus one equal to, अब जब मल्टीप्लाई होगा यहाँ पर देखो तो एम एम के साथ मल्टीप्लाई होगा, एम का मल्टीप्लीकेशन एम के साथ, तो एम का पावर यहाँ पर ए है और एम का पावर क्या है यहाँ पर बी है, तो बेस सेम है तो पावर ऐड होंगे तो ए प्लस बी होगा। इस प्रकार से एम का पावर ए प्लस बी हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा M to the power A plus B. उसके बाद देखो एल, तो एल का पावर यहाँ पर माइनस वन है तो हो जाएगा माइनस ए, और यहाँ पर एल का पावर माइनस थ्री तो माइनस थ्री बी होगा। इसके बाद टी का पावर, टी का पावर यहाँ पर माइनस टू ए है और यहाँ पर टी का पावर क्या है जीरो, तो माइनस टू ए होगा। तो यहाँ पर देखो एम एल टी तीनों का पावर इस तरह से मिलेगा। अब हमको करना क्या है ध्यान देना, अब हमको लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में एम एल और टी के पावर का कंपेयर करना है। जैसे लेफ्ट हैंड साइड में देखो, लेफ्ट हैंड साइड में एम का पावर ये जीरो है और यहाँ पर इसका पावर क्या है ए प्लस बी है। लेफ्ट हैंड साइड में देखो एल का पावर यहाँ पर वन है और यहाँ पर एल का पावर क्या है इतना है। राइट हैंड लेफ्ट हैंड साइड में देखो टी का पावर, टी का पावर यहाँ पर माइनस वन है और यहाँ का टी का पावर माइनस टू ए है। तो इनको हमको कंपेयर करना है, ठीक है। कंपेयर द पावर ऑफ, यहाँ पर आप लिख लोगे compare the power of M L and T both side, compare the power of, compare the power of M L T both side. तो क्या होगा देखो zero, A plus B equal to zero. Next slide में मैं लिखता हूँ तो ये हो जाएगा A plus B equal to zero, ये हो गया हमारा रिलेशन नंबर फर्स्ट। उसके बाद क्या है देखो एल का power one minus A minus three B equal to one, minus A minus three B, minus A minus three B equal to one, यह रिलेशन नंबर सेकंड हो गया। और इसके बाद क्या है Minus two a equal to minus one, minus two a equal to minus one, minus two a equal to minus one, ये हो जाएगा रिलेशन नंबर थर्ड। अब इनको हम सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के बाद ए बी के वैल्यू फाइंड करेंगे, ठीक है। तो देखो लास्ट वाला रिलेशन तो ऐसी सॉल्व है, दैट इम्प्लाइज यह माइनस माइनस कैंसिल आउट होगा, ए इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉइंट टू, ए का वैल्यू वन अपॉइंट टू हो जाएगा और इसको फर्स्ट में पुट कर दो, सेकंड का तो जरूरत ही नहीं पड़ेगा, लेंदी होगा। तो फ्रॉम फर्स्ट, फर्स्ट में इसका वैल्यू पुट कर देंगे तो one upon two plus b equal to क्या होगा zero, therefore b equal to minus one upon two, तो बी का वैल्यू क्या हो जाएगा माइनस वन अपॉइंट टू होगा। अब इसके वैल्यूज़ को हम यहाँ पर पुटअप करते हैं किसमें, रिलेशन नंबर फर्स्ट में। ये रिलेशन नंबर फर्स्ट है अपने पास E K e to the power a d to the power b, तो इसका वैल्यू को पुटअप करते हैं क्या हो जाएगा, therefore from first, therefore from first, first में वैल्यू पुट करें तो v equal to K e to the power a, a का वैल्यू क्या है वन अपॉइंट टू और into d to the power b, b का वैल्यू है माइनस वन अपॉइंट टू। ये वैल्यू हमने पुटअप कर दिया। ये वैल्यू पुटअप करने के बाद इसको हम सिंप्लीफाई करें, that implies v equal to K, इसको हम लिख सकते हैं e to the power one upon two और ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा तो d का पावर वन बाई टू। इसको कंबाइन लिखना चाहें तो that equal v equal to K और अंडर रूट ऑफ ये हो जाएगा ई अपॉन डी। इस प्रकार से v equal to K into under root E upon D, इसमें ये रिलेशन हो जाएगा। ये इसका रिलेशन होगा, ये रिक्वायर्ड रिलेशन होगा। यहाँ पर k कांस्टेंट इसका हम वैल्यू फाइंड नहीं कर सकते, ये एक Dimensional Analysis का लिमिटेशन है कि इसमें कांस्टेंट के वैल्यू हम फाइंड नहीं कर सकते। इस पर आगे हम आगे डिस्कस करेंगे कि इसके क्या क्या लिमिटेशन है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया सेकंड एप्लीकेशन, और इस एप्लीकेशन में हमने पढ़ा कि to establish relation between different physical quantities, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह से और कई Physical Quantities में हम रिलेशन फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना, जो फिजिकल क्वांटिटी डिपेंड करता है जिस पर वो लेफ्ट साइड जिस जिस पर डिपेंड करता है उसको राइट साइड में लिखना है। सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है इसका ये, ये वाला स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है जो स्टेटमेंट के बेस पर अपने को बनाना है, ओके। तो ये एक इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। अब हम देखते हैं next application, to convert one system of unit into another. ये एप्लीकेशन कहता है कि हम एक यूनिट को दूसरे यूनिट में इसके हेल्प से कन्वर्ट कर सकते हैं। यदि हमारे पास एक यूनिट है, उस यूनिट को हम दूसरे यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके लिए हमने एक क्वेश्चन लिया है, देखो एग्जाम्पल, यहाँ पर एग्जाम्पल रीड करो आप। एग्जाम्पल में क्या है, the unit of work, unit of work, यहाँ पर किसके यूनिट की बात हो रही है, वर्क की। The unit of work in M K system is joule. M K system में इसका यूनिट क्या है, जूल है। कन्वर्ट इनटू अर्ग, The unit the work in the CGS system, मतलब हमको क्या करना है, इसको अर्ग में चेंज करना है, अर्ग में चेंज करना है जो कि एनर्जी का सीजीएस यूनिट है। ये हम एग्जाम्पल इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको फार्मूला बता दूं, फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे कि कन्वर्ट कैसे करते हैं। तो कन्वर्ट करने के लिए हमको एक फार्मूला समझना है, वो फार्मूला आप पहले समझो। वो फार्मूला इस तरह से है, N two, N two equal to हम लिखेंगे N one M one upon M two whole power A into L one upon L two to the power B and T one upon T two to the power C. तो ये हम क्या इस फार्मूला का यूज़ करेंगे। ये इस फार्मूला में कौन कौन सा वैल्यू क्या है ये अभी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले आपको ये फार्मूला लर्न होना चाहिए, N two equal to N one M one upon M two to the power A, L one upon L two to the power B and T one upon T two to the power C. यहाँ पर कौन कौन सा वेरिएबल क्या है ये ध्यान देना। हियर, हियर जितना वन वन वाला वैल्यू है, मतलब N one M one L one and T one, N one M one L one T one, ये सब क्या है, गिवन यूनिट होंगे। जो आपको गिवन है, मतलब क्वेश्चन में जो दिया है उसको हमको लिखना है। हमेशा वन गिवन यूनिट होगा। यहीं पर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं और कंफ्यूज होने के बाद फिर वो आगे सही नहीं कर पाते। तो आप ध्यान रखना कि ये वन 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 क्या होगा, गिवन यूनिट होगा, और टू टू क्या होगा, देखो यहाँ पर N two M two L two T two, ये क्या है, ये कन्वर्ट करने वाला यूनिट होगा जिसमें हमको क्या करना है, कन्वर्ट करना है। ये कन्वर्ट यूनिट होगा जिसमें कन्वर्ट करना है। ये बात आप, आप कभी नहीं भूलना। वन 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 गिवन यूनिट होगा और टू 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 क्या होगा, कन्वर्ट करने वाला यूनिट होगा। अब यहाँ पर देखो गिवन यूनिट क्या है, the unit of work in M K S system. हमको गिवन यूनिट एम के एस है और कन्वर्ट अपने को करना है किसमें, सी जी एस में। तो गिवन यूनिट यहाँ पर एम के एस होगा और कन्वर्ट करने वाला जो यूनिट होगा वो सी जी एस होगा। ये आपको ध्यान में रखना है। और एम के एस में वर्क का जो यूनिट है वो जूल है और वो कन्वर्ट करना है किसमें, अपने को अर्ग में कन्वर्ट करना है। तो देखो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, हम उस Physical Quantity का डायमेंशन फार्मूला लिखेंगे जो हमको क्वेश्चन में दिया है। तो सबसे पहले जब इसका सॉल्यूशन लिखेंगे तो हम ये लिखेंगे डायमेंशन ऑफ वर्क। सबसे पहले हम लिखेंगे डायमेंशन ऑफ वर्क।
अभी मैं वर्क का डायमेंशन आपको निकाल के बता, बताया हूँ। तो डायमेंशन ऑफ वर्क क्या होता है, M L square, force into displacement, तो M L square T to the power minus two. तो dimension of work is M L square T to the power minus two, ये होता है। अब यहाँ पर ध्यान देना कि जब हम इस तरह से लिखेंगे तो यहाँ पर एम का पावर ए होता है, एल का पावर बी होता है, टी का पावर सी होता है। तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर हियर करके लिखेंगे तो यहाँ से बात क्लियर है कि हियर, हियर एम का पावर क्या है, वन, तो ए इक्वल टू वन हो गया, ए इक्वल टू वन, एल का पावर क्या है, टू, तो बी इक्वल टू क्या हो गया, टू हो गया, और टी का पावर है माइनस टू, मतलब सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। तो ये वैल्यू हमको फार्मूला से कम, स्टेप को देखो, वर्किंग स्टेप को आप समझते जाओ। किसी भी टॉपिक को तैयार करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है वर्किंग स्टेप को समझना। तो हमको वर्किंग स्टेप को समझना है कि हम किस किस स्टेप में वर्क कर रहे हैं। अब क्या करना है, ये पूरे वैल्यू को इस फार्मूला में पुटअप करना है। ये जो फार्मूला मैंने लिखा है उसमें पुटअप करना है। तो वन वन में गिवन और टू टू में कन्वर्ट करने वाले यूनिट को लिखना है, ठीक है। तो देयरफॉर, देयरफॉर हम क्या लिख सकते हैं, N two equal to, therefore N two equal N one. अब देखो यहाँ पर वन, मैंने यही ध्यान देना ना थोड़ा, यहाँ पर जो एम वन है वो क्या है, मास है और गिवन यूनिट है, और गिवन यूनिट जो है वो क्या है, एम के एस है। तो एम के एस में मास क्या होता है, किलोग्राम होता है। मैंने बोला है कि वन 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 में गिवन और गिवन है, एम के एस, ठीक है, अदरवाइज ठीक उल्टा हो जाएगा, थोड़ा यहाँ केयर करना है। तो वहाँ पर हम किलोग्राम पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन के जी, ये हो जाएगा वन के जी और अपान हो जाएगा वन ग्राम, वन ग्राम हो जाएगा और इसका पावर होगा ए। तो पावर क्या है देखो, ये वन, तो पावर वन हो गया। इसके बाद जब लेंथ लिखेंगे तो वन मीटर अपान वन सेंटीमीटर, ये गिवन है, ये फाइंड करना है, और इसका पावर कितना है, टू है। और इसके बाद हम टी लिखेंगे तो ये हो जाएगा one second upon one second और इसका पावर माइनस टू ऐसा होगा। यहाँ पर ध्यान रखना, यहाँ पर टाइम वाला का कोई रोल नहीं रहता, टाइम का कोई रोल नहीं रहता, क्योंकि कभी भी आप दोनों को सेकंड लिखोगे और वन अपान वन वन हो जाएगा और वन का पावर कुछ भी रहे वन होगा। इसलिए कभी भी जब यूनिट कन्वर्ट होता है उसको सेकंड अफेक्ट नहीं करता, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सेकंड के अफेक्ट से वो रिमूव हो जाता है, उससे दूर रहता है वो, तो सेकंड का कोई रोल नहीं यहाँ पर। कभी भी टाइम का यूनिट कन्वर्सन में कोई रोल नहीं होता, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यूनिट कन्वर्सन में वह पार्टिसिपेट नहीं करता। कौन? टाइम। टाइम तो टाइम है, सब में वही रहेगा वो। अब आगे इसको हम सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा देखो, दैट इंप्लाइज That implies N two equal to N one. अब इसको सॉल्व करो। अब हमको चूंकि क्या करना है, सीजीएस में चेंज करना है, तो पूरे एम के एस को सीजीएस में चेंज करेंगे। तो वन के जी को अपन लिख लेंगे थाउजेंड ग्राम और अपान वन ग्राम, ये हो जाएगा, और पावर वन। वैसे वन मीटर को अपन लिखेंगे हंड्रेड सेंटीमीटर अपान वन सेंटीमीटर और पावर लिखेंगे टू, और ये तो क्या हो गया वन, उसका कोई काम नहीं है। दैट इक्वल अब ये हो जाएगा एन वन, इसको टेन में थ्री जीरो है तो ten to the power three लिख सकते हैं, पावर वन तो वन रहेगा, यहाँ पर टेन का स्क्वायर लिख सकते हैं और पावर क्या है टू। दैट इक्वल ये हो जाएगा one into ten to the power three into ten to the power two two ज़ा फोर, ये होगा। तो दैट इक्वल अब हमको वन जूल को बोला है तो इसको हम क्या लिख लेंगे, वन लिख लेंगे, तो उसका कोई रोल नहीं है, उसको ख़त्म कर लो सीधा। तो हो जाएगा ten to the power four और थ्री सेवन, तो one joule equal to one joule, one joule equal to ten to the power seven, ten to the power seven erg होता है। ये इसका आंसर है। One joule equal to ten to the power seven erg, ये इसका आंसर है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इस तरह से यूनिट कन्वर्ट होता है। तो यूनिट कन्वर्ट होने का ये मेथड है, ठीक है। आपको एक एक क्वेश्चन से ये बात क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम यूनिट कन्वर्ट करने के लिए क्या यूज़ करते हैं। ओके, क्लियर यहाँ तक सबको? अब इसका एक और एप्लीकेशन है, देखो वो एप्लीकेशन है ये, to determine the unit of a physical quantity. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है कि यूनिट डिटरमाइन करते हैं हम इसके हेल्प से, मतलब किसी भी Physical Quantity का यूनिट क्या होगा ये बता देते हैं डायमेंशन के हेल्प से। तो बहुत आसान काम है, जैसे यहाँ पर हमने एक एग्जाम्पल लिया है, इस एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे। Find the units of the following physical quantities in S I unit by dimensional method, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं किसका, वर्क का। पहले हम निकाल लेते हैं वर्क का। देखो तो हमको क्या करना पड़ेगा, वर्क का डायमेंशन फार्मूला लिखना पड़ेगा। तो वर्क का डायमेंशन फार्मूला क्या होता है, इसका हमको यूनिट निकालना है ना, डायमेंशन फार्मूला के हेल्प से यूनिट निकालना है। तो वर्क का होता है M L square T to the power minus two, ये होता है। दैट इक्वल, अब आगे क्या लिखा जा सकता है, ये मास, मास का क्या लिखोगे आप, केजी, इसके बाद क्या लिखोगे, मीटर स्क्वायर, इसका क्या लिखोगे, सेकंड इनवर्स, ये इसका आंसर हो गया। ये बिल्कुल टाइम पास है, इसमें कुछ नहीं है। तो KG metre square second inverse square, ये क्या होता है, वर्क का यूनिट होता है। वास्तव में इसी को हम जूल कहते हैं, इसी को हम जूल कहते हैं, जूल साइंटिस्ट के नाम से इसको जूल कहा जाता है, ठीक है। सेकंड का हम निकाल के देखते हैं, देखो किस तरह से करेंगे। तो सेकंड में किसका पूछा है, पावर, ठीक है, पावर का भी निकाल देते हैं। चलो सेकंड पावर, तो पावर इक्वल टू क्या होता है, वर्क अपॉन टाइम, ठीक है, वर्क अपॉन टाइम। इसका डायमेंशन तो मैं निकाल दूं आपको, वर्क का यही हुआ और टाइम, तो time to the power minus three होगा। माने वर्क अपॉन टाइम होता है तो टाइम को डिवाइड करूंगा तो क्या हो जाएगा, पावर का डायमेंशन ऐसी एक दूसरे के हेल्प से निकाला जाता है, एम एल स्क्वायर और T to the power minus three, क्योंकि power equal to work upon time और वर्क अपने पास है देखो, ठीक है, तो यहाँ से टाइम को डिवाइड करूंगा तो माइनस थ्री हो जाएगा। अब इसका हमको यूनिट बनाना है तो दैट इक्वल टू ये क्या हो जाएगा, मास का ये KG metre square second inverse cube, इसी को हम वाट कहते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, वाट कहते हैं। ये पावर का हो जाएगा, इसको हम जूल कहते हैं। ये सब वैज्ञानिकों के नाम से उसको रखा गया, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं थर्ड नंबर में क्या है, एक्सेलरेशन। मान लो हमको एक्सेलरेशन का चाहिए तो एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन इक्वल, इसका जो डायमेंशन होता है क्या होता है, M naught L T to the power minus two. अब इसको हम लिखना चाहें तो यहाँ पर तो मास तो जीरो ही है, ये हो जाएगा metre, metre second inverse square, ये इसका आंसर हो जाएगा, मीटर सेकंड इनवर्स इसका यूनिट है। मतलब डायमेंशन फार्मूला के हेल्प से यदि किसी भी Physical Quantity का डायमेंशन फार्मूला पता हो तो डायमेंशन फार्मूला के हेल्प से हम क्या निकाल सकते हैं, उसका यूनिट। तो ये फोर एप्लीकेशन है और ये फोर एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपको ये फोर एप्लीकेशन को बहुत ध्यान से समझना है। तो ये हो गया डायमेंशन फार्मूला का एप्लीकेशन, फोर एप्लीकेशन ये कंप्लीट होता है। Now next topic is limitation of dimensional analysis. मैं आपको पढ़ाते समय बीच-बीच में चर्चा कर रहा था, लेकिन यहाँ पर मैं आपको कुछ स्पेशल डिस्कशन करूँ इस पर कि लिमिटेशंस क्या होते हैं Dimensional Analysis के। Dimensional Analysis का कुछ लिमिटेशन होता है, वन बाय वन मैं उसको आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखो, पहला लिमिटेशन क्या है कि we, we can't determine the, uh, value of constant. मतलब जैसे अभी हमने एक फार्मूला डिराइव किया, उसको लिखता हूं मैं कि velocity of sound equal to k into under root E upon D. तो यहाँ पर ये कांस्टेंट का वैल्यू क्या होगा ये हम डिटरमाइन नहीं कर सकते। तो फर्स्ट लिमिटेशन आप लिख लेना अपने लैंग्वेज में, या मेरे नोट्स में सब अवेलेबल है। आप मेरे लेक्चर के बाद नोट्स जरूर देखिए। ओरिजिन द लर्नर्स हब में आप प्ले स्टोर से आप उसको डाउनलोड करके वहाँ नोट्स जरूर देखो, वहाँ पर सब सिस्टमेटिक लिखा हुआ है। तो first limitation is we can't determine the value of constant, हम कांस्टेंट का वैल्यू डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। And second limitation is, second limitation क्या करता है, we can't establish the relation between more than one terms.
मतलब एक से ज़्यादा टर्म्स वाले फार्मूला को हम डिराइव नहीं कर सकते। जैसे मान लो हमको कोई बोले कि S equal to U T plus half A T square, इसको डिटरमाइन, इसको स्टेब्लिश करो, मतलब इसको डिराइव करो, तो ये पॉसिबल नहीं है। हम ओनली सिंगल टर्म्स के फार्मूला ही इससे डिराइव कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मतलब हम अभी पढ़े हैं ना, to establish the relation between physical quantities, physical quantities के बीच में रिलेशन हम इससे स्टेब्लिश कर सकते हैं, बट कब? जब रिलेशन सिंगल टर्म्स का हो। If relation having more than one terms, two or more than two, one, one terms, then we can't determine, establish the formula. We can't establish the formula between physical quantities. तो ये हम पॉसिबल नहीं है, ये ऐसा हम नहीं कर सकते। तो ये कुछ लिमिटेशंस हैं जो हमको जानना है कि फिजिकल जो डायमेंशन फार्मूला है वो किस लेवल तक काम करता है, दैट इज इट्स लिमिटेशन, कि किस हद तक वो काम करता है। ओके, कभी कभी एग्जाम में पूछ दिया जाता है राइट लिमिटेशंस। अब हम पढ़ते हैं significant figure and errors in measurement. देखो अब हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का, और वो है significant figure and errors in measurement. कि Significant figure क्या होता है और फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे एरर्स। ये सेकंड पार्ट है। एक्चुअल में इस चैप्टर में थ्री पार्ट हैं। First is units and measurement dimension formula, second is significant figure and third part is errors, कि measurement में क्या क्या एरर्स होता है। ओके, तो Significant figure क्या है? देखो सिग्निफिकेंट मतलब जो यूजफुल फिगर है। यूजफुल फिगर मतलब जब हम कोई बड़ा कैलकुलेशन करते हैं तो आफ्टर डेसिमल बहुत से digits आते हैं, तो पूरे digits हमारे काम के नहीं होते हैं, कि एक लिमिट तक डिजिट ही हमारे काम के होते हैं, कैलकुल-, कैल-, कैलकुलेशन में उनका यूज होता है, तो वो Significant figure कहलाता है। यदि हमको टू दी पॉइंट डेफिनेशन इसका बनाना है तो Significant figure का डेफिनेशन यहाँ पर हमने लिखा हुआ है। देखो क्या लिखा है, ध्यान से सुनना। The number of digits used to express accurately the measured value of the physical quantity is called the significant figure. तो ये जो एक्यूरेट, ठीक है, use to express accurately, हम एक्यूरेट वैल्यू फाइंड करने के लिए जितने digits को यूज करते हैं इज कॉल्ड Significant figure. अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट डेफिनेशन नहीं है, इंपॉर्टेंट है Significant figure फाइंड करना, कैसे हम Significant figure डिटरमाइन करते हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, neet में कई बार Significant figure से क्वेश्चन पूछा गया है, इन फ्यूचर आपको भी पूछा जा सकता है। ओके, चलिए तो एक एक रूल को हम इसको समझते जाते हैं और एक एक रूल को एक एक एग्जाम्पल से आपको बताते जाते हैं। देखो सबसे पहले Rule in counting the number of significant figure in a given measured quantity, ये बहुत अच्छा नोट्स है मेरा, आप ये पॉइंट्स को स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से नोट्स बना सकते हैं। मैं आपको 100% सिलेबस कंप्लीट करा रहा हूँ। मेरे सिलेबस कंप्लीट कराने के बाद आपको एक भी टॉपिक का एडिशनल रिक्वायरमेंट नहीं होगा। इतना मेहनत करके हम आपको सिस्टमेटिक पूरा सिलेबस प्रोवाइड करा रहे हैं, आप उसको बस ध्यान से पढ़ो। तो ये सब नोट्स आप अपने नोट्स में बनाते चलो और हमारे एप्लीकेशन के नोट्स को भी यूज़ करो। तो सबसे पहले Significant figure फाइंड करने का जो पहला रूल है क्या कहता है, all non zero digits, all non zero digits, all non zero digits are significant. जितने भी नॉन जीरो नंबर होते हैं वो Significant figure होते हैं। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल देते जा रहा हूँ और एग्जाम्पल को आप समझते जाना। एग्जाम्पल जैसे मैंने कहीं पर लिखा है 6400, तो 6400 में जो Significant figure होगा, 6400 में सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट कितना होगा, ओनली 2, क्योंकि इसमें सिर्फ यूज होंगे 6 और 4, ये दोनों जीरो यूज नहीं होंगे। तो फर्स्ट रूल बोलता है all non zero are significant, जितने भी नॉन जीरो नंबर होंगे वही Significant figure होंगे। तो क्लियर। लेकिन अब इसके रूल्स चेंज होते जाएँगे, ध्यान से समझना। पहला रूल क्या बताया मैंने कि जितने भी नॉन जीरो नंबर होंगे एक्सक्लूडिंग जीरो, जीरो को छोड़ के जो नॉन डिजिट होंगे वो सब सिग्निफिकेंट हो गए। जैसे यहाँ पर 6 और 4, इसमें 2। सेकंड पॉइंट हमको क्या कहता है, रूल का सेकंड पॉइंट क्या कहता है, ध्यान से सुनो। All zeros occurring between two non zero digits are significant. देखो अब ये रूल थोड़ा सा चेंज हो गया। ये रूल क्या कहता है कि all zeros occurring between two non zero, मतलब इसी एग्जांपल को मैं यहाँ पर अगेन रीराइट करता हूँ और समझाता हूँ। ये एग्जाम्पल से आप ज़्यादा समझोगे। एग्जाम्पल में मैंने लिख दिया 6004, ये दोनों जीरो को 6 और 4 के बीच में ला दिया। यदि ऐसा मैं कर दूंगा तो अब यहाँ पर जो Significant figure है वो कितना हो जाएगा, 4। क्यों? क्योंकि रूल क्या बोलता है, non zero digits are significant. किसके? Between two non zero, between two non zero digits. देखो यहाँ पर 6 और 4 नॉन जीरो है, तो नॉन जीरो के बीच में जो जीरो होगा वो काउंट किया जाएगा। तो यहाँ पर Significant figure कितना हो गया, 4 हो गया। तो यहाँ पर ये Significant figure हम 4 काउंट करेंगे। Okay, next rule, third number का रूल क्या कहता है, देखो थर्ड नंबर का रूल कहता है all zeros to right of a decimal point and the left of a non zero digits are not significant. ये क्या कहता है, all zeros to the right of a decimal point.
and the left of a non zero are not significant. यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान से एग्जाम्पल से ही ज़्यादा बेहतर समझोगे, इसलिए स्टेटमेंट से ज़्यादा फोकस आपको एग्जाम्पल पर होना चाहिए। जैसे मैं कहीं पर लिखा zero point zero zero six four, six four को ही लेके चल रहा हूँ मैं, चलो zero point zero zero six four, तो ये रूल क्या कहता है कि यहाँ पर जो Significant Figure होगा यहाँ पर टू होगा। क्यों होगा? रूल कहता है कि डेसिमल के बाद के जीरो सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं होंगे या नॉन जीरो के पहले के जीरो सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं होंगे। माने डेसिमल के बाद, डेसिमल के बाद टू जीरो आप जो देख रहे हो, डेसिमल के बाद आप दो टू जीरो देख रहे हो, वो Significant Figure में काउंट नहीं होगा। ओनली कौन कौन होंगे? ओनली सिक्स और फोर होंगे। तो यहाँ पर Significant Figure कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। ये सिक्स और फोर बस सिग्निफिकेंट में होंगे। क्लियर? तो थ्री रूल क्लियर हो गया होगा आपको। ये थ्रू थ्री रूल, आप ये रूल्स के साथ में एग्जाम्पल जरूर लिख लेना नोट्स में। आप यदि रूल्स के साथ में एग्जाम्पल नहीं लिखोगे आपको ये समझ में नहीं आएगा। ओके, नाउ नेक्स्ट, अगला देखो, next is all zeros of the right of the last non zero. Zero के लिए बहुत रूल है और इसी को ध्यान से समझना होता है। All zeros to the right of the last non zero digit are the not significant. On the other hand all zeros of the right of the last non zero digits are significant provided they come from a measurement. क्या कहता है? All zeros of the right of the last non zero, last non zero के राइट में जितने भी जीरो होंगे आर नॉट सिग्निफिकेंट, लेकिन इस रूल का वो सेकंड फॉर्म है। यहां पर मैंने बोला all non zeros are significant, यहां पर लिखा है all non zero occurring between the, इसके बाद के जो डबल जीरो है वो सिग्निफिकेंट में नहीं यूज होते। देखो यहाँ पर ये दोनों जीरो यूज नहीं होते, लेकिन ये रूल क्या कहता है, digits are not significant. On other hand all zeros of the right of the non zero digits are significant provided by they from the measurement. यदि उनको measurement किया गया हो, measurement किया हो मतलब उसका यूनिट हो, तो वो सिग्निफिकेंट में काउंट होगा। फॉर एग्जाम्पल यहां से हम एग्जाम्पल देखें इसका, उसी नंबर को लिखता हूं मैं सिक्स फोर डबल जीरो और यहां पर लिख दिया मैंने मीटर। अब देखो यहां पर मीटर लिखने के कारण चूंकि मैंने यहां पर यूनिट लिख दिया तो अब इसका Significant Figure कितना हो जाएगा, फोर होगा। देखो ये मीटर नहीं लिखा था तो टू सिग्निफिकेंट था, माने रूल्स को बहुत आपको सूक्ष्मता से समझना होगा। जब तक आप रूल को बहुत ही कीन ऑब्जर्वेशन के साथ में नहीं समझेंगे तो बहुत कंफ्यूजन होगा, है ना। तो सिक्स फोर डबल जीरो बस लिखूं तो टू सिग्निफिकेंट है, लेकिन six four double zero metre लिख दूं, यदि ऐसा लिख दूं तो यहाँ पर Significant figure कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। इस तरीके से ध्यान में रखना कि यहाँ पर Significant figure क्या होता है, फोर होता है। Okay, next, power of ten are not counting in significant figure. ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। देखो जैसे हमने कहीं पर लिखा हुआ है, फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं कहीं पर लिखा हूं three point two into ten to the power seven, यदि मैं ऐसा लिखा हुआ हूं तो यहां पर ये जो ten to the power seven है यह सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं होगा। यहां पर Significant figure सिर्फ ये थ्री पॉइंट टू होगा, मतलब यहां पर Significant figure टू होगा। ठीक है, आप एग्जाम्पल के साथ में यदि लिखोगे, आप यदि एग्जाम्पल के साथ में लिखोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, जैसे जैसे आप एग्जाम्पल को यूज करोगे तो एग्जाम्पल को यूज करने से आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि किस तरह से रूल को आपको लर्न करना है। एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है रूल के कंपैरिजन में। ठीक है, तो इस तरह से क्या करना है, आपको ध्यान में रखना है कि किस तरह से आपको इसको डिसाइड करना है कि Significant figure क्या है। ठीक है, with change in unit there is no effect on significant और Significant digits. ये इंपॉर्टेंट रूल है, देखो ध्यान से। यहां पर इसका एग्जाम्पल देखो, ये एग्जाम्पल क्या कहता है कि मान लो अपने पास कोई नंबर ऐसा है, जैसे मैं कहीं पर लिखा हूं टेन मीटर, सपोज मैंने लिखा है टेन मीटर, ये लिखा है। अब टेन मीटर में नेचुरली, टेन मीटर में नेचुरली Significant figure कितने हो गए, टू, चूंकि मीटर है इसलिए टू। खाली टेन बोलता तो सिग्निफिकेंट नंबर वन है, अभी आपको समझाया है, लेकिन टेन मीटर में टू है। अब मैं चाहता हूं कि इसको, इसको मैं सेंटीमीटर में चेंज करूं तो टेन इंटू हंड्रेड मतलब ये कितना हो जाएगा, थाउजेंड, ये थाउजेंड सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस रूल का कहना है कि तब भी Significant figure इसमें कितना होगा, फोर होगा, तब भी इसमें Significant figure फोर होगा। मतलब टेन मीटर, सॉरी क्या बोल दिया, टू, तब इसमें सिग्निफिकेंट क्या होगा, टू होगा। मतलब टेन मीटर में भी टू था और थाउजेंड सेंटीमीटर में भी टू रहेगा, क्योंकि हमने इस यूनिट को कन्वर्ट किया है। लेकिन ध्यान रखना, यहाँ पर स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज होते हैं, क्या आपको ओनली थाउजेंड सेंटीमीटर दिया होगा, ओनली थाउजेंड सेंटीमीटर, यदि आपको ओनली थाउजेंड सेंटीमीटर दिया होगा तो here significant figure is one two three four, four, but ten metre को हमने चेंज किया है तो टू।
मतलब जिस फॉर्म में इनिशियली वो दिया रहेगा, जिस फॉर्म में इनिशियली वो दिया रहेगा, उस फॉर्म के अकॉर्डिंग जो Significant figure होगा वो बाद में चेंज नहीं होता। इस तरह से हम क्या कह सकते हैं कि जो Significant figure है वह क्या होता है, यूनिट चेंज होने पर चेंज नहीं होता। ओके, तो ये इसका एक रूल है। तो ये हो गया सिक्स रूल। ये सभी रूल आपको बहुत ध्यान से समझ के विथ एग्जाम्पल इसको लिखना है। अब हम चले जाते हैं इसके नेक्स्ट रूल पर, rounding off the uncertain digits. पहले तो मैं आपको राउंडिंग ऑफ करना सिखा दूं और उसके बाद फिर इसके कुछ रूल और हैं, उसको हम रूल तो हो गए, अब हम आपको प्रोसेस सिखा रहे हैं। राउंडिंग ऑफ करना मतलब क्या होता है, देखो जैसे आपको याद होगा कि अभी आज के डेट में यदि आप कंप्यूटराइज बिलिंग कहीं कराते हैं, कुछ आप शॉप वगैरह से कुछ आप खरीदते हैं, तो जब आपकी बिलिंग होती है तो लास्ट में देखना digits राउंडिंग ऑफ करके लिखा रहता है। एक्चुअल हमारा जो अमाउंट कुछ और हुआ रहता है, लेकिन लास्ट में राउंडिंग ऑफ करके उसको दिया रहता है। तो राउंडिंग ऑफ करके देने का मतलब राउंडिंग ऑफ का क्या रूल होता है, यहाँ पर मैं आपको समझा रहा हूँ। जैसे कहीं पर एग्जाम्पल से ही आप समझोगे, ये सब एग्जाम्पल से ही समझने के रूल्स हैं। जैसे यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया, सपोज हमारे पास कोई डिजिट है, यह है two point three four seven six ऐसा है। अब इसको मेरे को राउंडिंग ऑफ करना है, राउंडिंग ऑफ करना है मेरे को डेसिमल के टू प्लेस तक, डेसिमल के टू प्लेस तक राउंडिंग ऑफ करना है। तो करते क्या है, देखो ये फोर तक राउंडिंग ऑफ करना है तो फोर के बाद के डिजिट को देखना है, जो कि यहाँ पर सेवन है, जो कि यहाँ पर सेवन है। तो जिस नंबर तक राउंडिंग ऑफ करना है, डेसिमल के बाद टू प्लेस तक राउंडिंग ऑफ करना है, तो उसके बाद के डिजिट को देखो, और यदि वह डिजिट, यदि वह डिजिट क्या हो, सेवन है यहाँ पर, और वो क्या हो, greater than or equal to five हो, greater than or equal to five मतलब वह डिजिट या तो फाइव से ग्रेटर हो या फाइव के इक्वल हो, दोनों केस में। तो ये रूल क्या कहता है कि इसका जो पहले वाला नंबर है फोर, उसको वन इंक्रीज कर देंगे, उसको क्या कर देंगे, वन इंक्रीज कर देंगे। बट यहाँ पर ध्यान रखना कि यदि वह नंबर, यदि वह नंबर इवन है, यदि वह नंबर इवन है तो कोई चेंज नहीं करेंगे, इवन है तो इवन ही रहेगा। तो उस कंडीशन में इसका जो वैल्यू है वो कितना हो जाएगा, ये दैट इक्वल 2.34 ही होगा, ये राउंडिंग ऑफ हो गया। लेकिन इसी एग्जाम्पल को यदि मैं ऐसा लिख दूं 2.3376, यदि ऐसा लिख दूं मैं, यदि मैं ऐसा लिख दूं तो उस कंडीशन में आप देखो कि यहाँ पर जो नंबर है ये तो सेवन है और ये सेवन तो ग्रेटर देन है किससे, फाइव से, तो इसका पहले वाला जो नंबर है वो आठ नंबर है, वो उसमें इंक्रीज हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा 2.34 हो जाएगा। ये देखो ये 2.34 ही रहेगा, ये 2.34 हो जाएगा।
और उसके बाद का नंबर लेस देन फाइव है, जैसे इसका भी एक एग्जांपल बता दूं मैं, मान लो कहीं पर लिखा है मैंने टू पॉइंट इसी को लिख दिया थ्री फोर टू सिक्स लिख दिया, तो इसमें नो चेंज, ये टू पॉइंट थ्री फोर ही रहेगा। क्यों? क्योंकि इसके बाद का जो नंबर है नेचुरली ये जो नंबर है टू, ये क्या है, आ, लेस देन फाइव है, तो नो चेंज, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। या मान लो मैं इसको ऐसे भी लिख देता, मान लो इसको मैं लिख देता two point three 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 six ऐसा लिख देता, तो यहाँ पर देखो ये जो नंबर है थ्री के बाद का जो ये नंबर है ये थ्री, ये लेस देन फाइव है, तो इसमें नो चेंज, तो यहाँ पर आंसर कितना हो जाएगा, टू पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा। अब मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे राउंडिंग ऑफ करना। तो जिस नंबर तक हमको राउंडिंग ऑफ करना होता है, जिस नंबर तक राउंडिंग ऑफ करना होता है उसके बाद के नंबर को देखते हैं, उसका बाद का नंबर यदि फाइव हो या फाइव से बड़ा हो तो उसके पहले वाले नंबर में वन इंक्रीज कर देते हैं, लेकिन कब, जब उसका पहले वाला नंबर क्या हो, यहाँ पर आड नंबर हो। तो ध्यान रखना यहाँ पर आड और इवन का मतलब होता है, यहाँ पर इवन है, ये इवन नंबर है, तो इवन में नो चेंज, यदि इवन नंबर रहेगा तो नो चेंज। और यहाँ पर देखो थ्री क्या है, आड है, तो यहाँ पर इंक्रीज वन, इंक्रीजेज बाई वन, देखो इसमें हमने वन इंक्रीज करके फोर लिख दिया। तो ये राउंडिंग ऑफ का रूल है, rounding off the uncertain digits. Rounding off का हमको जरूरत पड़ता है जब हम Significant figure फाइंड करते हैं। जैसे जब neet में क्वेश्चन आता है तो कई बार हमको कुछ मल्टीप्लिकेशन डिवीजन दे देता है और मल्टीप्लिकेशन डिवीजन के बाद हमको क्या करने बोलता है, वो उसको राउंडिंग ऑफ करने बोलता है। तो इस तरह से अपन करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक अब देखो, arithmetic operations with significant figure. Significant figure के साथ में हम Arithmetic Operations को देखते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ हूँ, ये आपको गौर से देखना है। सबसे पहले हमने दिया है एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के लिए, तो यहाँ पर एडिशन का एग्जाम्पल दे दिया है, सब्ट्रैक्शन सेम टू सेम होगा। और एडिशन और सब्ट्रैक्शन में हम किस तरह से Significant figure यूज कर, देखो यहाँ पर हमने कुछ digits लिखा हुआ है और ये digits का हमने यहाँ पर सम दिखाया हुआ है three nine two point two five nine point six three five and so on ये, और इसको हमने यहाँ पर यह सम किया है। अब इसमें हमको Significant figure फाइंड करना है तो कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना। तो सबसे पहले ये देखते हैं हम कि जितने नंबर यहाँ पर ऐड किया गया है उस ऐड किए हुए नंबर में सबसे कम सिग्निफिकेंट का नंबर कौन है, लिस्ट। तो लिस्ट सिग्निफिकेंट इसका है, यह है लिस्ट सिग्निफिकेंट।
लीस्ट सिग्निफिकेंट क्या है, 5.8 है और इसमें Significant Figure कितना है, नेचुरली यहाँ पर आपको दिख रहा है Significant Figure कितना है, 2। तो करना क्या है, पहला रूल क्या बताया, पहला रूल इसका क्या बताया कि जितने भी digits का सम किया गया है या सब्ट्रैक्शन किया गया है, सब्ट्रैक्शन आल्सो ना, दोनों में इसका rule same to same apply होगा। तो जितने नंबर को यहाँ पर सम किया गया है उसमें सबसे लिस्ट माने सबसे छोटा सबसे कम सिग्निफिकेंट वाला फिगर क्या है, तो 5.8 है और इसका सिग्निफिकेंट क्या है, 2 है। तो यहाँ पर जब हम आंसर लिखेंगे सम का, वहां पर भी हम क्या करेंगे, लिस्ट सिग्निफिकेंट के फॉर्म में लिखेंगे, मतलब हम इसमें डेसिमल के ओनली वन प्लेस तक, क्योंकि इसमें 5.8 है, 5.8 है तो हम केवल 5.8 तक ही Significant Figure यहाँ पर हमको माने डेसिमल के बाद वन ही लेना है। तो यहाँ पर देखो क्या करेंगे, दैट इक्वल यहाँ पर लिखता हूँ मैं, ध्यान देना, दैट इक्वल ये हो जाएगा 1020 में तो कोई चेंज नहीं होगा, और डेसिमल आप लगाओगे, डेसिमल के बाद देखो यहाँ पर 8 बस लिखना है, लेकिन 8 के बाद का नंबर 8 है और इसको राउंडिंग ऑफ करेंगे तो 8 5 से ग्रेटर है तो फिर उसके पहले में 1 इंक्रीज करना चाहिए, लेकिन चूंकि यहाँ पर 8 है जो कि इवन नंबर है तो कोई चेंज नहीं करेंगे, ये इसका आंसर हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। और हमको अब इसका सिग्निफिकेंट बताना है तो 1 2 3 4 5, इसका Significant Figure कितना होगा, 5 होगा, ये इसका आंसर होगा राउंडिंग ऑफ करने के बाद। इस तरह से इसको यूज किया जाता है। ये सब क्लास बहुत ध्यान से समझ के एक दो बार आप रिपीट कर लेना तो बहुत अच्छे समझ में आ गया। एक बार रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। जब एडिशन किया जाता है तो सबसे छोटा, सबसे छोटा Significant Figure को हम देखते हैं और उसको देखते हैं कि उसका Significant Figure कितना है, 2 है, ठीक है। तो इसमें 2 सिग्निफिकेंट में डेसिमल के बाद 2 प्लेस तक हमको लिखना है, तो यहाँ पर हमको डेसिमल के बाद, सॉरी डेसिमल के बाद 1 प्लेस तक लिखना है, क्योंकि इसमें 5.8 है तो 8 बस। तो यहाँ पर 8 के बाद 8 है, 5 से ग्रेटर है, बट पहले इवन है इसलिए हमने उसको 8 ही रखा है। तो ये कहलाएगा हमारा। अब हम देखें इसमें मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन में जब हम देखेंगे तो मल्टीप्लिकेशन में इसका जो मल्टीप्लिकेशन में जो इसका या डिवीजन में, तो यहाँ हमने डिवीजन का एग्जांपल ले लिया है, यहाँ पर हमने डिवीजन का एग्जांपल ले लिया है, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन, ओके। तो यहाँ पर हमने डिवीजन का एग्जांपल लिया है, इसमें हम जब इसको डिवाइड करते हैं तो हमको ये वाला वैल्यू मिलता है। ये तो हमने डायरेक्ट एग्जांपल में लिया हुआ है, उसको आप डिवाइड करके देखने की जरूरत नहीं है, हम समझाने के लिए एग्जाम्पल को डायरेक्ट ले लिए हैं। दैट इक्वल, अब आगे हम इसमें देखेंगे तो रूल्स वैसे ही अप्लाई होगा। इसमें लिस्ट सिग्निफिकेंट ये है 3.4 है, तो डेसिमल के बाद हम क्या करेंगे 1 प्लेस तक, मतलब यहाँ पर ओनली 2 सिग्निफिकेंट है, तो उस बेस पर इसको सॉल्व करेंगे तो दैट इक्वल ये हो जाएगा 4, और पॉइंट के बाद अपने को क्या लिखना है ये ध्यान देना। तो हमको 9 के बाद ये जो नंबर आपको दिख रहा है 8, अब ये जो नंबर 8 है एट ध्यान देना यहाँ पर, तो एट का जो वैल्यू है वह ग्रेटर देन फाइव है, वह ग्रेटर देन फाइव है, नेचुरली इसका वैल्यू ग्रेटर देन फाइव है। तो ग्रेटर देन फाइव होने के कारण, ग्रेटर देन फाइव होने के कारण उसके पहले वाले नंबर में वन इंक्रीज कर देंगे, मतलब नाइन में वन इंक्रीज हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। और टेन होने के बाद ये जैसे टेन हुआ तो इधर फाइव हो जाएगा, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, फाइव, इसका आंसर फाइव हो जाएगा। क्लियर, फाइव पॉइंट जीरो ये इसका आंसर होगा। इस तरह से इसमें Significant figure टू हो जाएंगे। तो ये है हमारा Significant figure का रूल्स। इस तरह से आप देखो कि Significant figure के जो रूल्स हैं, ये रूल्स आपको बहुत ध्यान से समझना है, क्योंकि जितना भी रूल्स में भी आपको बताया, ये सभी रूल्स के बेस पर, ये सभी रूल्स के बेस पर आप जो कॉम्पिटिटिव में क्वेश्चन आता है वो क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाओगे। ओके, तो सिग्निफिकेंट का टॉपिक हमारा यहाँ पर complete. Now next topic is error. देखो अगला टॉपिक है हमारा एरर। एरर्स क्या हैं, ये हमारा इस चैप्टर का लास्ट कॉन्सेप्ट है और न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि numericals problem generally competitive exam में इसी से सबसे ज़्यादा कवर होते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन एरर से कवर होता है, तो ध्यान रखना। एरर का सिंपल सा मीनिंग है, नाम से ही क्लियर है कि जब हम कोई measurement करते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो एक्सपेरिमेंट करते वक्त क्या होता है कि हमसे कुछ मिस्टेक हो जाते हैं, कुछ छोटा मोटा हमसे मिस्टेक हो जाता है। उसके कई रीजन हो सकते हैं। फॉल्टी डिवाइस हो सकता है, हमारा डिवाइस ही ख़राब हो, यूज़र एरर हो सकता है कि हमको यूज़ करना ना आता हो, ठीक है, हमारा कंसंट्रेशन का प्रॉब्लम हो कि हम ध्यान नहीं दे पाए रीडिंग लेने पर, या बहुत छोटे छोटे रीडिंग है हमने ऑब्जर्व नहीं किया। ऐसे बहुत से रीजन होते हैं, वो सब थ्योरेटिकल पोर्शन पर आपको जनरल स्टडी कर लेना, आपको उस पर नोट्स में लिखने बनाने की जरूरत नहीं है। बेसिकली हमको यहाँ पर पढ़ना है कि measurement को हम एडजस्ट कैसे करते हैं, मतलब उसको हम अपने कैलकुलेशन में किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है जो न्यूमेरिकल्स में पूछा जाता है। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं कि एरर्स के क्या क्या टाइप हैं, किस किस तरह से उसको एडजस्ट किया जाता है। तो यहाँ पर देखो, the difference in the true value and measured value of the quantity is called error. हमने यहाँ पर डेफिनेशन आपको एक्सप्लेन कर दिया है, difference the true value and measured value, मतलब वास्तव में उसका जो ट्रू वैल्यू है, जो उसका ट्रू वैल्यू होना चाहिए, और हमने जो मेजर कर लिया उसमें जो डिफरेंस होता है उसको हम एरर कहते हैं। अब सबसे पहले हम देखें एब्सोल्यूट एरर। एब्सोल्यूट एरर किस तरह से फाइंड करते हैं ये देखो। सपोज हमने कुछ रीडिंग लिया और ये रीडिंग्स के वैल्यू सपोज ये है A one, A two, A three, A four and so on, ऐसे हमने बहुत से रीडिंग लिया। सपोज हमने फोर रीडिंग लिया, एन रीडिंग लिया, सपोज हमने ए रीडिंग ले लिया, ए एन, इस तरह से। तो सबसे पहले हम निकालेंगे ए मीन। मीन निकालने का मतलब क्या होगा? मीन निकालने का मतलब होगा कि सबका sum, that means A one plus A two plus A three plus and so on A N upon number of reading, ऐसा मीन निकालेंगे। और मीन निकालने के बाद जब हम उसका एब्सोल्यूट वैल्यू निकालेंगे, एब्सोल्यूट वैल्यू आप ए वन, तो सपोज हमने इसको डेल ए, ए वन कह दिया, तो इसका जो मीन वैल्यू निकलेगा वो कैसे निकलेगा, ए, सॉरी, इसका जो एब्सोल्यूट वैल्यू होगा ये इसका मीन वैल्यू में इसके एक्चुअल वैल्यू को हम माइनस कर देंगे और माइनस करने के बाद उसका डेल लेंगे। डेल लेंगे मतलब पॉजिटिव निगेटिव का यहाँ पर मतलब नहीं है, निगेटिव आएगा तब भी पॉजिटिव लेंगे, पॉजिटिव आएगा तब भी, तो ये इसका क्या हो जाता है, एब्सोल्यूट वैल्यू हो जाता है। इस प्रकार से अलग अलग वैल्यू के हम क्या निकाल सकते हैं, एब्सोल्यूट वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं, एब्सोल्यूट एरर फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले होल रीडिंग का मीन निकालना होता है और मीन निकालने के बाद मीन में क्या करते जाते हैं अपन, उसके एक्चुअल रीडिंग को माइनस करते जाते हैं, तो इस तरह से एब्सोल्यूट एरर निकलता है। Clear. Next is relative error. ये सब फार्मूले आपको जानने हैं, बाकी कुछ नहीं है। मेन तो कैलकुलेशन में अभी आपको सिखाऊंगा, एडिशन मल्टीप्लिकेशन में कैसे होता है। Absolute error, sorry relative errors का मतलब होता है ये जो हमने अभी एब्सोल्यूट एरर निकाला है, तो एब्सोल्यूट एरर जो हम निकालेंगे उस एरर में यदि हम वैल्यू ऑफ Physical Quantity जो उसका रियल वैल्यू होता है उसको हम डिवाइड कर दें तो रिलेटिव एरर निकल जाता है, ठीक है। मतलब उसका जो रियल वैल्यू है वो डिवाइड करने से रिलेटिव। ये फार्मूले बस आपको याद रखना है, कहीं कहीं पर न्यूमेरिकल में जब इसका जरूरत पड़ेगा तो आपको इसको करना है। Okay, and next is percentage error. Percentage error निकालना है तो क्या करेंगे अपन, ये इसके लिए फार्मूला है, परसेंट मतलब हंड्रेड पर निकालेंगे, तो percentage error equal, percentage error equal to यहाँ पर देखो मीन एब्सोल्यूट एरर, जो हम एब्सोल्यूट एरर निकाले रहेंगे मतलब जो डेल ए निकाले रहेंगे उस एब्सोल्यूट एरर को क्या करेंगे हम, मीन वैल्यू जो निकला रहेगा उसमें डिवाइड करके हंड्रेड मल्टीप्लाई कर देंगे तो परसेंटेज एरर निकल जाएगा। ये फार्मूला भी आपको लर्न करना है। देखो एरर में एक चीज़ ध्यान में रखना, आज तो इस क्लास पर मैं, मैं आपको एरर का पूरा बेसिक Fundamental बता रहा हूँ, लेकिन जब मैं सेकंड आपको इसका क्लास प्रोवाइड कराऊंगा न्यूमेरिकल्स का, तो इससे रिलेवेंट मैं आपको न्यूमेरिकल्स कराऊंगा, तो सब आपको क्लियर हो जाएगा कि इसके यूज़ कैसे हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद उसके न्यूमेरिकल्स कराएंगे।
नेक्स्ट है देखो कॉम्बिनेशन ऑफ एरर। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत ध्यान से समझना। कॉम्बिनेशन ऑफ एरर का मतलब होता है जब एरर हमसे हो जाता है तो उसको हम कैसे एडजस्ट करते हैं, जिसमें सबसे पहले error of a sum or difference. जब सम और डिफरेंस में एरर होता है तो उसका फार्मूला इस तरह होता है, del Z equal to del A plus del B. अब इसको आप थोड़ा समझ लो कि सम में या डिफरेंस में कैसे एरर होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं कि सपोज मैं किसी लाइन का लेंथ measurement करने का मुझे काम मिला, मुझे काम मिला कि भाई इस लाइन का लेंथ मुझे measurement करना है, लेकिन मेरे पास उतना बड़ा स्केल नहीं है, छोटा स्केल है। तो एक बार मैं यहाँ से यहाँ तक measurement कर लिया, सपोज यहाँ से यहाँ तक measurement कर लिया, फिर यहाँ से यहाँ तक किया, फिर यहाँ से यहाँ तक किया, कई पार्ट में मैं इसका measurement किया और हर पार्ट में मैंने कुछ कुछ एरर कर लिया। सपोज ये 10 सेंटीमीटर इसका एक्चुअल वैल्यू है और इसको मैं 10.1 सेंटीमीटर मेजर कर लिया। वैसे यहाँ से यहाँ तक सपोज, सपोज 20 सेंटीमीटर है, सपोज फॉर एग्जांपल, और इसको मैं 20.3 measurement कर लिया। तो हर बार के measurement में कुछ एरर कर ले रहा हूं मैं, और लास्ट में जब मेरे को पूरे लाइन के लेंथ को सम करना होगा तो अपने एरर को कैसे उसमें मैं एडजस्ट करूंगा, ये हमको यहाँ पर समझना है। तो उसके लिए फार्मूला ये है। ये फार्मूला आता कैसे है एक बार मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं। देखो सबसे पहले प्योर वैल्यू हो उसका, तो z equal to two reading पर हम बात करें तो a प्लस बी, ये z equal to A plus B इसका ट्रू वैल्यू है। लेकिन सपोज इसमें विथ एरर हमने सपोज उसमें डेल z एरर कर लिया, प्लस माइनस इसलिए कि सम एंड डिफरेंस दोनों हो सकता है, तो हमने सपोज अपने टोटल वैल्यू में डेल z एरर कर लिया। तो हम अलग अलग एरर को देखें तो दैट इक्वल ए में हमने एरर कर लिया A plus minus del A, जैसे मैंने यहाँ पर बताया कि पहले रीडिंग में मैं पॉइंट वन का एरर कर लिया, उसके बाद प्लस बी में भी एरर कर लिया तो B plus minus del B होगा, इसमें एरर कर लिया तो यहाँ पर पॉइंट थ्री के एरर कर लिया। इस प्रकार से आगे हम इसको जब सॉल्व करेंगे तो that implies Z plus minus del Z equal to क्या होगा, देखो ये ए को मैं बी के साथ कंबाइन कर रहा हूँ तो एक ब्रैकेट में मैंने ए प्लस बी लिख लिया और प्लस माइनस प्लस माइनस दूसरे ब्रैकेट में हम क्या लिखेंगे, del A plus minus del B ये लिखेंगे। अब आप यहाँ पर ध्यान देना कि ये जो ए प्लस बी है, ए प्लस बी का जो वैल्यू है जेड के इक्वल है, तो ये जेड के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा। इस तरह से हमारे पास क्या बच जाएगा, लेफ्ट साइड में बच जाएगा डेल जेड डेल जेड, और राइट साइड में मैक्सिमम एरर पर बात करें, जनरली हम एरर को माइनस नहीं करते, एरर को प्लस ही करते हैं, तो क्या हो जाएगा del A plus del B.
Del A plus del B, और ये इसके एरर का फार्मूला हो जाएगा। इस तरह से देखो ये एरर का फार्मूला होगा जो मैंने यहाँ पर स्टार्टिंग में लिखा हुआ है। तो ऐसे सम एंड डिफरेंस में अपन करेंगे। न्यूमेरिकल वाले पार्ट में जब मैं आपको कराऊंगा तो और बहुत अच्छे से आपको क्लियर होगा। ओके, ये हो जाएगा सेम सम एंड डिफरेंस पर। अब हम देखते हैं error of a product or a quotient, मतलब प्रोडक्ट पर और कोसेंट पर किस तरह से हम, मतलब डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन पर एरर कैसे फाइंड करते हैं, इसको हम समझ लेते हैं। ये यहाँ पर, और ये इसका फार्मूला है जो अभी हम डिराइव करेंगे। इस फार्मूला को हम डिराइव करेंगे। फार्मूला आप जरूर लर्न कर लेना, जब तक आपको फार्मूला लर्न नहीं रहे, नहीं रहेगा फिर न्यूमेरिकल्स आप नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर देखो मल्टीप्लिकेशन में, अब मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के लिए किस तरह से होगा। सपोज मेरे पास कोई एक एग्जांपल दे देता हूँ यहाँ पर। सपोज मेरे पास इस तरह से कोई रेक्टेंगल है। अब इस रेक्टेंगल का मेरे को लेंथ और विड्थ फाइंड करना है, तो ये इसका लेंथ है सपोज, ये इसका विड्थ है। तो लेंथ और विड्थ दोनों को measurement करने में मैंने कुछ मिस्टेक कर लिया, और जब मैं इसका एरिया फाइंड करूंगा तो एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू विड्थ होगा। तो यहाँ पर देखो ये मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में फार्मूला है, तो मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में फार्मूला में हम एरर को कैसे एडजस्ट करेंगे ये हम देखते हैं। ठीक है, जो इसका फाइनल इक्वेशन इस तरह से आएगा। तो यहाँ पर हम कंसीडर कर लेते हैं कि लेट उसका प्योर वैल्यू जेड है, वो क्या है, ए इंटू बी है। ए इंटू बी क्यों लिया, क्योंकि हम मल्टीप्लिकेशन पर, ये इसका एग्जाम्पल है। ये हो जाएगा हमारा रिलेशन नंबर फर्स्ट। अब हम विथ एरर करें तो z plus minus del z, z plus minus del z equal to क्या होगा, ए को हम लिख लेंगे a plus minus del A, ये होगा, और इंटू बी को लिख लेंगे अपन b plus minus del B. मतलब हमने ए में डेल ए एरर किया और बी में डेल बी एरर किया। दैट इंप्लाइज, अब इसको हम आगे मल्टीप्लाई करें तो ए का बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ए इंटू बी होगा, फिर ए का इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus A into del B होगा, प्लस डेल ए का इसके साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus del A into B होगा, और प्लस माइनस डेल ए का डेल बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा del A into del B. अब इस रिलेशन में देखो, इस रिलेशन में जो लास्ट टर्म है जो कि यहाँ पर आया है del A into del B, ये वैल्यू नेग्लिजिबल होगा। नेग्लिजिबल क्यों होगा? क्योंकि डेल ए स्मॉल वैल्यू है, डेल बी भी स्मॉल वैल्यू है, और टू स्मॉल वैल्यूज जब less than one values multiply होते हैं तो आफ्टर मल्टीप्लिकेशन उनका वैल्यू और लेस हो जाता है और कम हो जाता है। तो इसलिए क्या होता है, इसको हम नेग्लिजिबल मान लेंगे, और जब हम इसको नेग्लिजिबल मान लेंगे तो हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो किस तरह से हो जाएगा देखो। तब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा z plus minus del z, z plus minus del z, और राइट साइड में देखो A B plus minus A B plus minus इसको पहले लिख रहा हूं मैं डेल ए वाले को, del A into B plus minus del B into A. अब इसमें क्या करें, इस पूरे रिलेशन में यहाँ से देखो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये जेड ए बी के इक्वल है, यहाँ से देखो रिलेशन फर्स्ट से जेड ए बी के इक्वल है, वो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से क्या बचेगा, लेफ्ट साइड से यहाँ से हमारा बचेगा, ये बचा हुआ है तो कैंसिल आउट हो गया, तो del Z equal del A into B plus minus del B into A. अब पूरे रिलेशन में हम जेड डिवाइड कर देते हैं, पूरे रिलेशन में जेड डिवाइड करेंगे तो देयरफॉर ये क्या हो जाएगा, del Z upon Z equal, यहाँ पर जेड मतलब है ए इंटू बी, तो यहाँ पर जेड ना लिख के हम लिख सकते हैं इसको del A into B upon A B लिख सकते हैं, और प्लस माइनस यहाँ भी डिवाइड होगा तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं del B into A upon A B, ये लिख सकते हैं। फिर यहाँ से आप देखो ये बी बी के साथ कैंसिल होगा, ए ए के साथ कैंसिल होगा, तो फाइनल इक्वेशन देयरफॉर हमारा जो फाइनल इक्वेशन होगा वो हो जाएगा del Z upon Z equal del A upon A, और मैक्सिमम एरर लेना है तो माइनस को हम छोड़ देंगे तो हो जाएगा plus del B upon B. इस तरह से फार्मूला मिल जाएगा अपने को किसके लिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए, ठीक है। और डिवीज़न के लिए भी ऐसे ही होता है, मैं आगे डिवीज़न के लिए भी आपको बता देता हूँ। ये तो मैंने मल्टीप्लिकेशन के लिए बताया, मल्टीप्लिकेशन के लिए मतलब पहला मेरा जो एग्जाम्पल है वो किसके लिए है, प्रोडक्ट के लिए है, ये प्रोडक्ट के लिए ये फॉर्म लिया। तो देखो ये जो हमने फार्मूला लिखा है वो फार्मूला आया del Z upon Z equal to del A upon A plus del B upon B. इस तरह से हम क्या करते हैं, एरर का कैलकुलेशन मल्टीप्लिकेशन में करते हैं। डिवीजन में भी हम करके देख लें, चलो यदि हम डिवीजन में देखें, सपोज सपोज हम density equal to mass upon volume का फार्मूला यूज करना चाहते हैं, density equal to mass upon volume, तो मास निकाला वॉल्यूम निकाला, तो मास में वॉल्यूम को डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमको डिवीजन का पता होना चाहिए कि डिवीजन में एरर हम किस तरह से उसको एडजस्ट करेंगे। तो डिवीजन के लिए हम कंडीशन अप्लाई सपोज कर लेते हैं यहाँ पर कि let Z equal to A upon B, यहाँ पर ए और बी का डिवीजन हो रहा है, ये रिलेशन नंबर फर्स्ट है। देयरफॉर विथ एरर क्या हो जाएगा, Z plus minus del Z ये हमने इतना एरर कर लिया, इक्वल टू ए का वैल्यू हो जाएगा A plus minus del A, हमने ए में इतना एरर कर लिया और बी में B plus minus del B ऐसा एरर कर लिया। दैट इम्प्लाइज, अब इसको सिंप्लीफाई करो तो हो जाएगा Z plus minus del Z equal, हम न्यूमरेटर से ए कॉमन कर लेते हैं तो अंदर बच जाएगा, ए कॉमन किए हैं तो वन बचेगा और plus minus del A upon A, क्योंकि दोनों में ए डिवाइड होगा और अपान नीचे से बी अपन कॉमन कर लें तो बी और ए अंडर ब्रैकेट हो जाएगा one plus minus del B upon B, B हमने कॉमन कर लिया इस तरह से। इसके बाद इसको हम आगे सिंप्लीफाई करें तो that implies Z plus minus del Z equal to A upon B, A upon B को हमने अलग से लिख लिया और into one plus minus del A upon A ये हो जाएगा और इसका पावर वन है, ऊपर जाके उसका पावर माइनस वन हो जाएगा तो one plus minus del B upon B का पावर माइनस वन, इस फॉर्म में हम आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखो, हम सबसे पहले इसको इजी करने से पहले पूरे रिलेशन में हम क्या करते हैं, जेड डिवाइड कर देते हैं। जेड डिवाइड करने से हमारा काम यहाँ पर थोड़ा आसान हो जाएगा, इसलिए हम पूरे रिलेशन में जेड डिवाइड करते हैं। यहाँ जेड डिवाइड करेंगे तो वन हो जाएगा, यहाँ पर जेड डिवाइड करेंगे तो डेल जेड अपान जेड होगा। तो जेड को हम पूरे रिलेशन में डिवाइड कर रहे हैं तो हो जाएगा one plus minus del Z upon Z equal, यहाँ ध्यान देना कि ये जो ए बी है, ये जो यहाँ पर ए बी है वो ए, ए अपान बी वो तो क्या है, जेड है, तो इसके साथ डिवाइड हो कैंसिल आउट हो जाएगा और ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन बस यहाँ पर बचेगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये one plus minus del A upon A और सेकंड ब्रैकेट में one plus minus del B upon B to the power minus one, इस तरह से। दैट इम्प्लाइज, अब आगे इसको सॉल्व किया जाए तो one plus minus del Z upon Z equal, यहाँ हम बाइनोमियल थ्योरम लगाएं तो आपको मालूम है मैंने बाइनोमियल थ्योरम का कंडीशन आपको मैथमेटिकल टूल्स में पढ़ाया है कि ये वन है, ये वन है और ये जो पावर माइनस वन है ये सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये बाइनोमियल थ्योरम का स्पेशल केस है। तो उसके मल्टीप्लिकेशन होने पर क्या होगा ये ध्यान देना, ये हो जाएगा one plus minus del A del A upon A और इनटू ये जब माइनस वन सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो one minus plus del B upon B होगा, इस तरह से, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। अब इसको ओपन करें, दोनों ब्रैकेट को ओपन करें तो that implies one plus minus del Z upon Z equal one का दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा तो one plus minus, minus plus को प्लस माइनस भी लिख सकते हैं ना, तो ये हो जाएगा one plus minus del B upon B, del B upon B, बाद में इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी हो जाएगा plus minus del A upon A और plus minus del A upon A into del B upon B. यहाँ पर देखो ये जो क्वांटिटी है ये नेग्लिजिबल होगा, ये वाला क्वांटिटी नेग्लिजिबल होगा और यहाँ पर वन वन के साथ में कैंसिल हो जाएगा।
तो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड में del Z upon Z, del Z upon Z होगा। यहाँ पर ये वाले पोर्शन को मैं पहले लिख रहा हूँ तो दैट इक्वल, क्यों ए को पहले लिख लेते हैं, वो नेसेसरी नहीं है लेकिन ए पहले होना चाहिए, और प्लस मैक्सिमम एरर है तो ओनली प्लस लेंगे डेल बी अपान बी। देखो फार्मूला वही आया जो हमने वहाँ पर डिराइव किया मल्टीप्लिकेशन के लिए। यहाँ पर ध्यान देना, ये जो मल्टीप्लिकेशन के लिए जो फार्मूला आता है प्रोडक्ट के लिए, प्रोडक्ट के लिए जो फार्मूला आता है वही फार्मूला क्या होता है, डिवीजन के लिए भी आता है। तो ये बात आप ध्यान रखना कि जब भी हम एरर कैलकुलेट करते हैं तो मल्टीप्लिकेशन के केस में और डिवीजन के केस में, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के केस में दोनों में सेम फार्मूला आता है। क्लियर? तो ये बात आपको ध्यान में रखना है और फार्मूला आपको लर्न करके ध्यान रखना है कि कौन से केस में कैसा फार्मूला होता है। आपके स्कूल एग्जाम में इसका डेरिवेशन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है ना। स्कूल एग्जाम में आपको कि मल्टीप्लिकेशन में कैसे एडजस्ट करते हैं, डिवीजन में कैसे करते हैं, ये पूछा जा सकता है। लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स होगा। Now next is, next is error in quantity raised to some power. Power के फॉर्म में यदि हो तो एरर हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी से बनता है, क्योंकि डिवीजन मल्टीप्लिकेशन सबकी प्रॉपर्टी को अपने साथ में ले लेता है ये। तो पावर के फॉर्म में हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, ये हमारा फार्मूला है del Z upon Z equal to P del A upon A. इसको ब्रॉड सेंस में मैं भी और लास्ट में आपको बताऊंगा, अभी तो मैंने एक क्वांटिटी लिया है। अब इसको हम प्रूफ करें कि फार्मूला आया कैसे। तो सबसे पहले हम कंसीडर कर लें कि let Z equal to suppose यहाँ पर A to the power N है, A to the power N है, यहाँ पर पावर के फॉर्म है। देयरफॉर यदि हम इसको एरर के फॉर्म में लिखें तो Z plus minus del Z equal to A में हम एरर कर लेंगे डेल ए का, तो A plus minus del A का होल पावर हो जाएगा एन। दैट इम्प्लाइज, अब सिंप्लीफाई करें इसको, Z plus minus del Z equal, यहाँ पर ए को कॉमन करेंगे, विथ पावर कॉमन होगा A to the power N, और यहाँ पर दोनों में ए का डिवीजन होगा तो वन प्लस माइनस ये हो जाएगा डेल ए अपान ए ये, और यहाँ पर पावर एन। यहाँ पर देखो बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करेंगे तो बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करेंगे तो ये जो पावर एन है वो सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। बाइनोमियल थ्योरम हमारे बेसिक मैथमेटिकल टूल से आप अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि बाइनोमियल थ्योरम हमने वहाँ पर अच्छे से पढ़ाया है और डायरेक्ट यूज भी सिखाया है। तो z plus minus del z equal, अब क्या होगा यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम a to the power n, a to the power n को लिख लिए और ये पावर सामने मल्टीप्लाई आएगा तो one plus minus n into N into del A upon A ये होगा। पूरे रिलेशन में हम अब जेड डिवाइड कर देते हैं, तो पूरे रिलेशन में जेड डिवाइड करने पर जो हमको फार्मूला मिलेगा यहाँ पर वन, यहाँ पर क्या हो जाएगा डेल जेड, ठीक है। तो पूरे रिलेशन में हम जेड डिवाइड कर देते हैं, पूरे रिलेशन में जेड डिवाइड करेंगे तो one plus minus del Z upon Z equal to, यहाँ पर a to the power n Z है, ये जो a to the power n है यहाँ से देखो क्या है जेड है, तो वो क्या कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा रिमेनिंग पार्ट ये बचेगा, तो दैट इक्वल ये हो जाएगा one plus minus n into del A upon A ये होगा। अब दोनों साइड से वन वन कैंसिल आउट होगा, ये वन वन के साथ कैंसिल आउट होगा और उसके बाद जो हमको फाइनल इक्वेशन मिलेगा वो क्या मिलेगा, del Z upon Z equal to n into n into del A upon A, ये इसका फाइनल इक्वेशन मिलेगा। इस तरह से देखो ये इसका फाइनल इक्वेशन होगा del Z upon Z equal to n into del A upon A. यदि हम इसको और वेरिएबल्स, यहाँ पर हमने ओनली वन वेरिएबल्स लिया है क्या, वन ए, तो यहाँ पर हमने सिर्फ इसको ए वेरिएबल के लिए लिया है। यदि यहाँ पर मोर देन वन वेरिएबल्स हो और वो भी डिवीजन के भी फॉर्म में हो तो हम उसको कैसे लिखेंगे, एक ब्रॉड सेंस में आपको फार्मूला लिख रहा हूँ और ये बहुत काम आएगा, ध्यान में रखना, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से नोट करके रखना। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ कि if z equal to, suppose z equal to a to the power p, b to the power q और c to the power r, suppose इस फॉर्म में है। यदि इस फॉर्म में कोई फार्मूला है तो हम उसको जब एरर के फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे ये ध्यान से समझना। अब इसको एरर के साथ में, ठीक है, विथ एरर, यदि एरर के साथ में इस फार्मूला को हम सिंप्लीफाई करें तो उस समय ये फार्मूला इस तरह से लिखा जाएगा, del Z upon Z equal क्या होता है, पी इसका पावर है, सामने मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पी इंटू पी इंटू ये होगा डेल ए अपान ए, फिर क्यू सामने मल्टीप्लाई हो जाएगा तो plus Q into Q into del B upon B होगा, फिर आर सामने मल्टीप्लाई होगा। अब आर ऊपर जाके माइनस नहीं होगा, यहाँ पर ये खास बात है, ये कभी भी माइनस नहीं होता, एरर कभी माइनस नहीं होगा, तो ये हो जाएगा डेल सी अपान सी। इस तरह से जितने भी वैल्यूज होंगे ये पूरे वैल्यू इस तरह से कंबाइन होते जाएंगे। ये एरर का फार्मूला होगा। परसेंटेज एरर निकालना होगा तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्लियर? तो एरर को इस तरह से एडजस्ट किया जाता है, एरर एडजस्टमेंट करने का यही तरीका है। तो यहाँ पर हमारा पूरा हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट क्लियर होता है यूनिट्स एंड measurement का। हमने यूनिट्स एंड measurement में डायमेंशन फार्मूला पढ़ा, डायमेंशन फार्मूला के बाद हमने Significant figure पढ़ा, सिग्निफिकेंट के बाद हमने एरर्स पढ़ा। ये पूरे कॉन्सेप्ट को लेके सबसे पहले आप कॉन्सेप्ट स्ट्रांग करिए, नोट्स बनाइए, उसको अच्छे से तैयार करिए।
नेक्स्ट हमारा इस चैप्टर पर जो नेक्स्ट क्लास आपको प्रोवाइड होगा वो है इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल। तो ये जो एरर जितना मैं आपको पढ़ाया उसका एप्लीकेशन आपको न्यूमेरिकल्स में ही समझ में आएगा। जब तक आप न्यूमेरिकल के पार्ट को नहीं देखेंगे तो ये सब कोई काम का नहीं है। जब तक आप न्यूमेरिकल्स के पार्ट को नहीं देखेंगे तो ये टॉपिक कोई काम का नहीं है। तो इसको आपको पार्ट पार्ट स्टडी करना है। सबसे पहले आप फाउंडेशन स्ट्रांग करिए, अपना बेसिक स्ट्रांग करिए, और बेसिक स्ट्रांग करने के बाद, ठीक है, उसके बाद फिर आपको क्या करना है, इसको न्यूमेरिकल्स करना है। तो नेक्स्ट क्लास में आपको न्यूमेरिकल्स का प्रोवाइड कराऊंगा। एक बात और बता दूं आपको जाते जाते कि बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का आपको क्लास प्रोवाइड कराया जा चुका है वन शॉट में, और उसको आप बहुत अच्छे से तैयार करो क्योंकि physics का पूरा बेस वही है। वो आपका स्ट्रांग हो गया तो समझ लो आपका physics स्ट्रांग हो गया, ठीक है। इस तरह से आप इसको करोगे। तो नेक्स्ट क्लास में अपन मिलते हैं इस टॉपिक के न्यूमेरिकल्स के साथ। Okay, thank you, thank you so much.